नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का xmart study के यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज का ये वीडियो यूट्यूब के सभी वीडियो का बाप होने वाला है, क्योंकि 10 जनवरी से 2 फरवरी तक एसएससी जीडी में जो एग्जाम हुए हैं और उनमें जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सारे प्रश्नों को आज इसी वीडियो में देखेंगे, एक ही वीडियो में। साथियों, आपको बता दें कि 10 जनवरी से 2 फरवरी तक कुल छप्पन शिफ्टों में अभी तक पेपर हो चुका है और इन छप्पन शिफ्टों में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सारे प्रश्नों को आज इसी वीडियो में कवर करेंगे। 10 जनवरी से 2 फरवरी के सारे क्वेश्चंस को आज इसी वीडियो में देखने वाले हैं आंसर के साथ। तो साथियों, जिनका पेपर हो गया है और जिनका पेपर अभी आने वाला है उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो है। इसके अलावा एसएससी जीडी के अलावा अभी एसएससी एमटीएस हवलदार का भी एग्जाम होने वाला है, उसमें भी ये क्वेश्चन जो है रिपीट होंगे। और साथियों बता दें कि आने वाली जितनी भी परीक्षाएं हैं 2023 में सभी एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे। तो अंत तक जरूर देखना, बारीकी से देखेंगे कौन-कौन से क्वेश्चंस जो है इन छप्पन शिफ्टों में अब तक पूछा गया है। तो चलिए साथियों शुरू करते हैं बिना देरी किए। साथियों वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर करिएगा और साथियों अगर वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। तो चलिए देखते हैं डायरेक्टली क्वेश्चंस। तो साथियों शुरू करते हैं आपके 2 फरवरी के चौथे शिफ्ट के क्वेश्चन से। उस, उसके बाद जो है 10 जनवरी तक का सारा क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा। सारा क्वेश्चन मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। चलिए तो देखिएगा क्वेश्चन जो है, भारतीय संविधान में मूल अधिकार को किस देश से ग्रहण किया गया है? 2 फरवरी के चौथे शिफ्ट के ये क्वेश्चन है। तो साथियों देखिएगा, भारतीय संविधान में मूल अधिकार को जो है संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए से जो है सम्मिलित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाता संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संचार मंत्री वर्तमान में कौन है? तो देखिए वर्तमान में जो है भारत के संचार मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव जी हैं। आपको याद रखना है कि अश्विनी वैष्णव जी रेल मंत्री भी हैं, इसके अलावा संचार मंत्री तो मैंने आपको बताया, इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री भी हैं। कौन? अश्विनी वैष्णव जी। आगे क्वेश्चन पूछा गया है कि टेस्ट क्रिकेट में सबसे पहले शतक बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन थे? यहां पर भारतीय पूछा था तो आपका राइट आंसर हो जाता लाला अमरनाथ। ठीक है, और साथियों अगर आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछेगा आने वाले शिफ्टों में कि टेस्ट क्रिकेट में सबसे पहले शतक बनाने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी कौन है, तो फिर आपका राइट आंसर हो जाएगा चार्ल्स बेनरमैन, और ये ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछा गया था जातीय का विलोम शब्द क्या होता है? तो देखिएगा जातीय का विलोम शब्द होता है विजातीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो साथियों मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है, राज्यपाल आपका राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन पूछा गया था, मेडागास्कर का राजदूत भारत में किसको नियुक्त किया गया है? तो देखिएगा अभी वर्तमान में मेडागास्कर के राजदूत भारत में कौन है? तो याद रखना साथियों बंडारू विल्सन बाबू।
बंडारू विल्सन बाबू आपका राइट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, बाउल किस राज्य का लोक नृत्य है? तो देखिएगा बाउल जो है ये पश्चिम बंगाल राज्य का लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मनरेगा कब लागू की गई थी? तो साथियों देखिएगा भारत में मनरेगा की अगर बात करें तो याद रखना 2 अक्टूबर 2009 को लागू की गई थी, और अगर भारत में नरेगा पूछे तो याद रखना 2 फरवरी 2006 को लागू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहा एवं इस्पात कौन से उद्योग के अंतर्गत आता है? तो साथियों देखिएगा लोहा एवं इस्पात उद्योग जो है ये खनिज उद्योग के अंतर्गत आता है। आपका राइट आंसर हो जाता खनिज उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने दलित वर्ग की स्थापना कब की थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता 1930 में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होता है? तो साथियों नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है national bank for agriculture and rural development, और इसको हिंदी में बोलते हैं राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर से धारा 370 को कब हटा दिया गया था? तो साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता 5 अगस्त 2019 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला मुख्यालय को जिले के अन्य भागों से जोड़ने वाली सड़क को क्या कहते हैं? तो साथियों राइट आंसर हो जाता आपका जिला मार्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मानसून जून से लेकर मध्य सितंबर तक कितने दिनों तक रहती है? तो साथियों देखिएगा भारत में मानसून जो है जून में प्रवेश करता है, जो मध्य सितंबर तक रहता है, और आपसे कल पूछा गया था कि ये कितने दिनों तक रहती है, तो राइट आंसर हो जाता है 100 से 120 दिन, या तो आपका ऐसा ऐसा अगर ऑप्शन में था तो ऐसे आपके ऑप्शन में राइट आंसर होता है चार महीने की होती है। देखिए मानसून की अवधि 1 जून से 30 सितंबर तक होती है, यानी चार महीने की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, अंतिम पंचवर्षीय योजना कौन सी थी? तो साथियों देखिए अंतिम पंचवर्षीय योजना बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी। 2012 से 2017 तक इसका कार्यकाल था, क्योंकि देखिएगा 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग को खत्म करके नीति आयोग की स्थापना की गई थी, और तब से जो है अभी तक और कोई पंचवर्षीय योजना नहीं बनी है। आपका अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है कि भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य, मौलिक अधिकार को, माफ करना, मौलिक अधिकार को किस देश से ग्रहण किया गया है? तो साथियों मूल अधिकार और मौलिक अधिकार जो है ये दोनों ही अमेरिका से ग्रहण किए गए हैं, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी हो जाता संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि अशोक के शिलालेख किस भाषा में है? तो राइट आंसर हो जाता ब्राह्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता तेरहवें शिलालेख में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक में कितनी दूरी तक भाला फेंका था? तो साथियों राइट आंसर हो जाता 87.58 मीटर तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिएगा इनमें से कौन सा हरियाणा का लोक नृत्य नहीं है? तो साथियों इनमें से कौन सा हरियाणा राज्य का लोक नृत्य नहीं है, ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था। लेकिन मैंने आपको यहाँ पर कौन कौन से हरियाणा के लोक नृत्य होते हैं वो लिख दिया है, जैसे कि होता है फाग नृत्य, सांग नृत्य, खोरिया नृत्य, छठी नृत्य आदि। ठीक है, एक कोई आपका ऑप्शन में नहीं था इनमें से, वही आपका राइट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, सोडियम बाइकार्बोनेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाता N A H C O थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा नदी कहाँ पर गिरती है? तो साथियों गंगा नदी जो है ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है, या अगर आपके पास ऑप्शन ऐसा था सुंदरवन का डेल्टा तो ये आपका राइट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या होता है? तो साथियों देखिएगा, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम होता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट और इसका रासायनिक सूत्र होता है C A S O four with half H two O. Next question है, राष्ट्रीय आय का आकलन कितने समय अंतराल पर होता है? तो साथियों देखिएगा, राष्ट्रीय आय का जो आकलन है वो तीन महीने के समय अंतराल पर होता है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 2022 में रक्षाबंधन किस महीने में मनाया गया था? तो आपका राइट आंसर हो जाता अगस्त और हिंदू कैलेंडर के अनुसार श्रावण महीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? तो राइट आंसर हो जाता राज्यपाल, अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के तहत। मेढक का वैज्ञानिक नाम पूछा था क्या होता है? तो देखिएगा साथियों, मेढक का वैज्ञानिक नाम होता है राना ट्रिग्ना, माफ माफ करना, याद रखना राना ट्रिग्रिना। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, हाथी का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिएगा, हाथी के पर्यायवाची शब्द होते हैं गज, हस्थी, कुंभी, मदकल, कुंजर आदि। इनमें से जो आपका ऑप्शन में था वही आपका राइट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इनमें से कौन सा एक रबी फसल है जिसका उपयोग खाने और चारे में चारे के उपयोग में होता है? तो साथियों आपका ऑप्शन में गेहूं और चना, इन दोनों में से जो भी था वो आपका राइट आंसर हो जाता, क्योंकि गेहूं और चना ये दोनों ही रबी फसल हैं और इन दोनों का प्रयोग खाने और चारे में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो साथियों देखिएगा, सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय उद्यान जो है ये गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है। और अगर आपसे ये पूछे कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ है, तो राइट आंसर हो जाएगा पटियाला पंजाब में। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सीबीडीटी के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? सीबीडीटी यानी central board of direct tax. तो याद रखना सीबीडीटी के वर्तमान में अध्यक्ष है नितिन गुप्ता जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, जिसके सिर पर चंद्रमा है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द क्या होगा? तो साथियों जिसके सिर पर चंद्रमा है इसके लिए एक शब्द होगा चंद्रशेखर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि आश्रम का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो साथियों आश्रम का पर्यायवाची शब्द होता है अखाड़ा, अस्तर, मठ, कुटी, संघ, बिहार आदि। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वही आपका राइट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, इस मुहाने में रिक्त स्थान की पूर्ति करें। तो मुहावरा कुछ ऐसा था कि तिल का बनाना, ये जो रिक्त स्थान है यहाँ पर आपका भरना था, ऑप्शन में आपका ताड़, खजूर ये सब दिया हुआ था। तो देखिए तिल का ताड़ बनाना, ऐसा ही तो मुहावरा होता है ना, तो ये रिक्त स्थान पर आपका ताड़ आता। और साथियों इस मुहावरे का अर्थ होता है कि छोटी सी बात को बढ़ा चढ़ाकर बताना, तिल का ताड़ बनाना। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, हिंदू कैलेंडर के अनुसार दशहरा, दशहरा पूजा जो होता है, दुर्गा पूजा, ये किस महीने में मनाया जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाता आश्विन माह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोकामा विधानसभा उपचुनाव 2022 में किसने जीत दर्ज की है? तो राइट आंसर हो जाता नीलम देवी, और ये राष्ट्रीय जनता दल से हैं।
अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि गौतम बुद्ध किस कुल से संबंधित थे? तो आपका राइट आंसर हो जाता शाक्य कुल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से राष्ट्रमंडल खेल ऑस्ट्रेलिया में कब आयोजित हुआ था? तो साथियों, अब तक ऑस्ट्रेलिया में पांच बार राष्ट्रीय खेल यानी कॉमनवेल्थ गेम्स आयोजित हो चुका है। कब कब तो देखिएगा 1938, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बरासी, उन्नीस सौ छह और 2018। आपके ऑप्शन में 2018 था, यही आपका राइट आंसर हो जाता। और साथियों आपको बता दें कि राष्ट्रमंडल का जो अगला संस्करण है जो 2026 में खेला जाएगा, यह भी आपका ऑस्ट्रेलिया में ही खेला जाएगा, तो आपको ये याद रखना है। और पिछली बार 2022 में कहाँ खेला गया था? तो बर्मिंघम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या होता है? तो साथियों बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर कौन सा पुरस्कार नहीं दिया जाता है? तो साथियों देखिएगा, राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर जो है ना ये सब पुरस्कार दिए जाते हैं, जैसे कि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार। आपके ऑप्शन में कल परमवीर चक्र था, वो आपका नहीं होता, वही आपका राइट आंसर हो जाता, क्योंकि परमवीर चक्र जो है ये राष्ट्रीय खेल दिवस के अवसर पर नहीं दिया जाता है। साथ ही आपको बता दें कि राष्ट्रीय खेल दिवस जो है ये उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के चुनाव में राज्य की तरफ से कौन भाग ले सकते हैं? तो राइट आंसर हो जाता राज्यों के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। साथियों बिल्कुल फास्ट करवा रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस हैं और कम समय में करने हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, इनमें से कौन से नर्तक कथकली नृत्य से संबंधित नहीं है? तो ऑप्शन तो मुझे नहीं मिल पाए थे, इसीलिए कौन-कौन कथकली नृत्य से संबंधित व्यक्ति हैं मैंने यहाँ पर लिख दिया है। जैसे कि देखिएगा, मृणा, मृणालिनी साराभाई, उदय शंकर, कृष्ण कुटी, आनंद शिवरामन, संताराम, राम गोपाल, वलोल नारायण मेनन, रुक्मणी देवी आदि। ठीक है, इनमें से जो आपके ऑप्शन में थे वो तो आपका ठीक था, एक कोई नहीं था, वही आपका राइट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन एक पूछा गया था कि अंतर्राष्ट्रीय समझौता में कौन सम्मिलित होता है? तो साथियों अंतर्राष्ट्रीय समझौता जो है वो दो देशों के बीच होता है, तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाता दो देश। ऑप्शन भी आपका इसी प्रकार का था, दो देश, दो राज्य, दो जिला, तो दो देश आपका राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन पूछा गया था, हरित क्रांति के अंतर्गत मुख्य क्या कार्य हुआ था? तो देखिएगा, मुख्य हरित क्रांति के अंतर्गत अधिक उपज देने वाली बीजों की जानकारी प्राप्त हुई थी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, भारतीय दंड संहिता कब आया था? तो इसका राइट आंसर हो जाता 1860 में। अगला क्वेश्चन एक पूछा गया था, विधि आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है या विधि आयोग के 22वें अध्यक्ष कौन है? तो आपका राइट आंसर हो जाता ऋतुराज अवस्थी, जो वर्तमान में विधि आयोग के अध्यक्ष हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया था, पश्चिम बंगाल राज्य के साथ किस देश की सीमा सबसे अधिक लंबी लगती है? तो राइट आंसर हो जाता बांग्लादेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाकाटक वंश के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर हो जाता साथियों विंध्य शक्ति। और आपको याद रखना है वाकाटक वंश की स्थापना 255 ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन एक पूछा गया था, एनडीआरएफ के एमडी यानी मैनेजिंग डायरेक्टर अभी वर्तमान में कौन है? तो राइट आंसर हो जाता अतुल करवाल। और साथियों एनडीआरएफ का फुल फॉर्म होता है national disaster response force. Next question है, साइना नेहवाल किस राज्य से संबंधित है? तो आपका राइट आंसर हो जाता है हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मध्य प्रदेश के मलावा में महिलाओं द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता मटके नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्जिकाय माइटोकॉन्ड्रिया लाइसोसोम यह सभी किसका भाग है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता कोशिकांग का। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि महात्मा बुद्ध का किस पूर्णिमा के दिन महापरिनिर्वाण हुआ था, यानी मृत्यु हुआ था। ठीक है, तो देखिए गौतम बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी वो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था और उस दिन वैशाख पूर्णिमा था। तो आपका राइट आंसर हो जाता वैशाख पूर्णिमा के दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तम का विलोम शब्द क्या होता है? तो साथियों उत्तम का विलोम शब्द होता है उधम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजरंग पुनिया ने ओलंपिक में कांस्य पदक किस वर्ष में जीता था? तो राइट आंसर हो जाता टोक्यो ओलंपिक 2020 में। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक कर्तव्य का प्रावधान है? तो राइट आंसर हो जाता साथियों अनुच्छेद इक्यावन का का। देखिए बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जो है दस मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में जोड़ा गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉशिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो साथियों वॉशिंग सोडा का रासायनिक सूत्र होता है Na2CO3 और वॉशिंग सोडा का रासायनिक नाम होता है सोडियम कार्बोनेट। एक क्वेश्चन पूछा गया था, शशि का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिए शशि जो है ये चंद्रमा का ही पर्यायवाची शब्द होता है। तो शशि का पर्यायवाची शब्द ये सभी होता है, आप लोग देख लीजिए, याद रखना। चंद्रमा होता है विधु, शशि, राकेश, हिमांशु, सुधांशु, सुधाकर, सुधाधर, सारंग, निशाकर, निशापति, रजनीपति, मृगांक, कलानिधि आदि। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो आपका राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन था, यमुना नदी कहाँ से निकलती है? तो राइट आंसर हो जाता है यमुनोत्री से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है? तो साथियों बिहू जो है ये असम राज्य का लोक नृत्य है, सभी को पता है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, हरित क्रांति का प्रभाव किस फसल में सबसे अधिक देखने को मिला था? तो राइट आंसर हो जाता गेहूं पर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, हर्षवर्धन और पुलकेशिन द्वितीय के बीच कौन सी नदी के किनारे पर युद्ध हुआ था? तो राइट आंसर हो जाता नर्मदा नदी के किनारे पर 618 ईस्वी में। एनपीआर का फुल फॉर्म पूछा था कि एनपीआर का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाता है नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर। इसके अलावा एनपीआर का full form national public ratio भी होता है, याद रखना। एक क्वेश्चन पूछा गया था, दसवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? तो राइट आंसर हो जाता 2002 से 2007। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, यूपीएससी के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राइट आंसर हो जाता साथियों, देखिएगा छह वर्ष की अवधि या जब तक वह पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त नहीं कर लेता है तब तक के लिए पद पर बना रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, विभाकर का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो साथियों विभाकर भी चंद्रमा का ही पर्यायवाची शब्द होता है। तो देखिए विभाकर के पर्यायवाची शब्द होते हैं चंद्रमा, सारंग, कलानिधि, विधु, विभाकर, इंदु, शशि तथा शशांक। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वही राइट आंसर हो जाता।
एक क्वेश्चन पूछा गया था, तड़ित का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिएगा, तड़ित का पर्यायवाची शब्द होता है बिजली, चपला, चंचला, दामिनी, सौदामनी, विद्युत, तड़ित, बिजुरी, छन प्रभा। इनमें से जो आपके ऑप्शन में थे वो आपका राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन पूछा गया था, पीएम किसान सम्मान निधि योजना का उद्घाटन किसने किया था? तो राइट आंसर हो जाता प्रधानमंत्री मोदी जी ने। और कब किया था? तो 24 फरवरी 2019 को। एक क्वेश्चन पूछा गया था, टीकाकरण अभियान मिशन इंद्रधनुष कितने साल के बच्चों के लिए शुरू किया गया था? तो राइट आंसर हो जाता जीरो से दो वर्ष के लिए। एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा गया था कि जीएनपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो साथियों जीएनपी का फुल फॉर्म होता है gross national product. Next question एक पूछा गया था, भारत ने दूसरी बार एशियन गेम्स की मेजबानी कब की थी? तो साथियों राइट आंसर हो जाता उन्नीस सौ बिरासी में, और भारत ने पहली बार एशियन गेम्स की मेजबानी की थी उन्नीस सौ इक्यावन में। एक क्वेश्चन पूछा गया था, सागादावा फेस्टिवल सिक्किम में कौन से धर्म के लोग मनाते हैं? तो देखिए सागादावा फेस्टिवल जो है ये बौद्ध धर्म का प्रमुख पर्व है, तो बौद्ध धर्म आपका राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन पूछा गया था, 1928 में निम्नलिखित में से किस स्थान पर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना हुई थी? तो राइट आंसर हो जाता फिरोज शाह कोटला मैदान, जो दिल्ली में स्थित है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य के महिलाओं का साक्षरता दर सबसे कम है? तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाता बिहार, और अगर बिहार आपके ऑप्शन में नहीं था तो आपका राइट आंसर हो जाता राजस्थान, ठीक है। और साथियों आपको बता दें कि केरल राज्य का सबसे अधिक जो है साक्षरता दर है महिलाओं का, आपको ये भी याद रखना है 92.07%। एक क्वेश्चन पूछा गया था, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना किस मंत्रालय के अधीन शुरू की गई थी? तो राइट आंसर हो जाता कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय। क्वेश्चन पूछा गया था साथियों, असम का सत्रिया नृत्य किस आंदोलन से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाता भक्ति आंदोलन, जिसकी शुरुआत की थी शंकरदेव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, हर्षवर्धन का दरबारी कवि कौन था? तो साथियों राइट आंसर हो जाता बाणभट्ट। एक क्वेश्चन पूछा गया था, फ्लाइंग सिख के नाम से किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाता मिल्खा सिंह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 100 किससे संबंधित है? तो आपका राइट आंसर हो जाता सदनों में मतदान, रिक्तियों के बावजूद सदनों की कार्य करने की शक्ति और गणपूर्ति से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सदन चलाने के लिए कम से कम गणपूर्ति कोरम क्या है? तो देखिए सदन चलाने के लिए गणपूर्ति कोरम होता है कुल सदस्यों का एक बटा दस भाग, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संक्रामक रोग है? तो याद रखिए ऑप्शन में आपका एक बुखार ही था संक्रामक रोग, तो बुखार आपका राइट आंसर हो जाता है। जैसे कि सर्दी, जुकाम, हैजा, मलेरिया, डेंगू, ये सब जो है संक्रामक रोग के उदाहरण हैं। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत किसने की थी? तो राइट आंसर हो जाता एम एस स्वामीनाथन जी ने। और भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, देखिए भारत राज्यों का संघ है, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो राइट आंसर हो जाता अनुच्छेद एक में।
आकर्षण का विलोम शब्द पूछा था क्या होता है? तो आकर्षण का विलोम शब्द होता है विकर्षण। एक क्वेश्चन पूछा गया था, रुक्मणी देवी अरुणडेल का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो राइट आंसर हो जाता भारतनाट्यम से, जो तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, नाइट्रोजन का नाइट्रोजन का अनुभार कितना होता है? तो अगर आपसे अनुभार पूछा था तो 28.02 AMU होता, और अगर आपसे परमाणु भार पूछा था तो आपका राइट आंसर 14 होता। एक क्वेश्चन पूछा गया था, फ्री स्टाइल कुश्ती रेसलिंग जीतने के लिए कितने अंकों की आवश्यकता होती है? तो साथियों याद रखना, फ्री स्टाइल कुश्ती रेसलिंग जीतने के लिए 10 अंकों की आवश्यकता होती है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, 1866 में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो आपका राइट आंसर हो जाता दादा भाई नौरोजी ने। वर्तमान में थल सेना के प्रमुख कौन है? यह भी क्वेश्चन पूछा गया था। राइट आंसर हो जाता जनरल मनोज पांडे। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो राइट आंसर है इसका ज्योतिबा फुले। वर्तमान में भारत के खेल मंत्री कौन है? तो साथियों आपका राइट आंसर हो जाता अनुराग ठाकुर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सीवी चंद्रशेखर का संबंध कौन से नृत्य से है? तो साथियों सीवी चंद्रशेखर का संबंध है भारतनाट्यम से, और भारतनाट्यम भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है, ये आप हमें सभी साथी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य है जो राजस्थान से संबंधित है? तो साथियों आपके सामने ऑप्शन इनमें से कोई एक था, वही आपका राइट आंसर हो जाता। देखिए राजस्थान के प्रमुख लोक नृत्य हैं घूमर, रणबाजा नृत्य, रतवई नृत्य, वादलिया नृत्य, कठपुतली नृत्य और गौर नृत्य। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, आग में घी डालना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाता क्रोध को भड़काना। प्रच्छन्न बेरोजगारी किस क्षेत्र में देखने को मिलती है? तो राइट आंसर हो जाता कृषि और ग्रामीण क्षेत्रों में। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, पेरा शीतकालीन ओलंपिक 2022 में सबसे अधिक पदक किस देश ने जीता था? तो राइट आंसर हो जाता साथियों चीन ने। और याद रखना पेरा शीतकालीन ओलंपिक 2022 में ये बीजिंग में आयोजित हुई थी। क्रिकेट की पिच की लंबाई कितनी होती है? तो आपका राइट आंसर हो जाता 22 गज। अर्थशास्त्र के रचयिता कौन है? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाता चाणक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, लाल लिटमस पत्र को नीला कौन कर देता है? तो साथियों देखिए लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है क्षार, और नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है अम्ल। ये दोनों ही आप याद रखना। एक क्वेश्चन पूछा गया था, चूना संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाता सी ए सी ओ थ्री। एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा गया था, इनमें से कौन सा अप्रत्यक्ष कर है, और आपके ऑप्शन में जीएसटी था, तो यही आपका राइट आंसर हो जाता, क्योंकि जीएसटी जो है ये अप्रत्यक्ष कर है, यानी इनडायरेक्ट टैक्स है। भागीरथी और अलकना नदी, अलकनंदा नदी जो है ये किस जगह पर गंगा से मिलती है? तो इसका राइट आंसर हो जाता देवप्रयाग, जो उत्तराखंड में स्थित है। क्वेश्चन पूछा गया था, बिजली का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिएगा बिजली का पर्यायवाची शब्द होता है दामिनी, बिजुरी, छनप्रभा, चंचला, चपला, विद्युत, सौदामणि, तड़ित। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहा होगा वही आपका राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था साथियों कि माता का पर्यायवाची शब्द क्या होता है?
तो देखिएगा, माता का पर्यायवाची शब्द होता है जननी, मतलब महतारी, माँ, मैया, माई, धात्री, अम्बा, जनयत्री, अम्मा, अम्मम्मी, वालिदा। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, आसमान पर चढ़ाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाता किसी की बहुत अधिक प्रशंसा करना जिससे वह अपने को औरों से श्रेष्ठ समझने लगे। और अगर आपसे ऐसा पूछे कि आसमान पर चढ़ना मुहावरे का अर्थ क्या होता है तो राइट आंसर होगा अत्यधिक अभिमान होना। सरस्वती का पर्यायवाची शब्द पूछा था, तो देखिएगा जो जो सरस्वती के पर्यायवाची शब्द होते हैं मैंने यहाँ लिख दिया है, इनमें से कोई एक ऑप्शन था वो आपका राइट आंसर हो जाता। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 22 का संबंध किससे है? तो इसका राइट आंसर हो जाता गिरफ्तार हुए और हिरासत में लिए गए लोगों को विशेष अधिकार प्रदान करने से। या तो ऐसा आपके सामने ऑप्शन में रहा होगा कि यह नागरिकों के मानव अधिकारों की रक्षा के लिए न्यायपालिका का संवैधानिक जनादेश है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कब पद ग्रहण किया था? तो राइट आंसर हो जाता 25 जुलाई 2022 को भारत की 15वीं राष्ट्रपति ये बनी थी। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, बिहू जो असम राज्य का नृत्य है, बिहू के अंदर कितने नृत्य हैं? बिहू के अंदर कितने नृत्य हैं? तो साथियों आपको बता दें, बिहू के अंदर कुल तीन प्रकार के नृत्य हैं। जैसे कि एक होता है आपका बोहाग बिहू या रंगोली बिहू, एक होता है काती बिहू या इसको कंगाली बिहू बिहू भी बोलते हैं, एक होता है माघ बिहू जिसको भोगली बिहू भी बोलते हैं, याद रखना। एक क्वेश्चन पूछा गया था, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसको दिया जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है खेल प्रशिक्षक को, यानी खेल, खेल खिलाड़ियों के कोच को। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था कि मंत्री परिषद किसके प्रति जवाबदेही होते हैं? तो राइट आंसर हो जाता लोकसभा के प्रति। ये क्वेश्चन भी पूछा गया था साथियों कि रणजी ट्रॉफी खेल की शुरुआत कब से हुई थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता चार नवंबर 1934 को चेपक और मद्रास, देखिए चेपक स्टेडियम पर हुआ था, मद्रास और मैसूर के बीच में, ठीक है, याद रखना। रणजी ट्रॉफी अब तक किस टीम ने सबसे अधिक बार जीता है? तो मुंबई ने इकतालीस बार, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा गया था, मौर्य काल में धम्मपद को अपनाने वाला शासक कौन था? तो राइट आंसर हो जाता अशोक। भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने? तो राइट आंसर हो जाता डी वाई चंद्रचूड़, जो अभी वर्तमान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य का लिंगानुपात सबसे अधिक है? तो राइट आंसर हो जाता साथियों केरल का, ठीक है। और किस राज्य का सबसे कम है यह भी क्वेश्चन पूछा गया था, तो याद रखना हरियाणा का। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत कब हुई थी? तो राइट आंसर हो जाता 2 अक्टूबर 2014 को। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद का उल्लेख किया गया है? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाता अनुच्छेद तिरसठ में। साथियों आपको बता दें कि अनुच्छेद तिरसठ से तिहत्तर उपराष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद हैं।
किस नदी का उल्लेख ऋग्वेद में सिर्फ एक बार किया गया है? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाता है गंगा नदी का। साथियों आपको बता दें कि ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी सरस्वती को बताया गया है और ऋग्वेद में सबसे अधिक बार उल्लेखित किया गया नदी है सिंधु नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार विधानसभा उपचुनाव 2022 में बोचाहा क्षेत्र से किसने जीत दर्ज की थी? तो आपका राइट आंसर हो जाता अमर कुमार पासवान ने, जो राष्ट्रीय जनता दल से हैं। साथियों ये सारा टॉपिक मैंने आप लोगों को करा दिया है, चैनल के अंदर आपको सारा मिल जाएगा। ये उपचुनाव वगैरह जितने भी हैं ये सारा टॉपिक मैंने कराया है, जो जो टॉपिक टॉपिक से अभी तक SSC GD में क्वेश्चन पूछा गया है। एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा गया था कि द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत कब से हुई थी? तो आपका राइट आंसर हो जाता उन्नीस सौ पचासी से। क्वेश्चन था पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति कौन है? तो राइट आंसर हो जाता द्रौपदी मुर्मू। एक क्वेश्चन पूछा गया था फूल का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिएगा फूल के जो प्रमुख पर्यायवाची शब्द होते हैं वो मैंने यहाँ सारा ही लिख दिया है, इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो आपका राइट आंसर हो जाता। जैसे कि होता है विकसितावस्था, देखिए डेफोडिल होता है, बाघ होता है, उधान होता है, गुलशन, पुष्प, सारंग, कुसुम, सुमन, गुल, उत्तमांश, लतांत, सुमन, प्रसून, पुष्प, गुल, कुसुम, मंजरी, ये सभी जो है पुष्प के यानी फूल के पर्यायवाची शब्द होते हैं। एक पूछा था महावीर का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो साथियों महावीर के ये सारा पर्यायवाची शब्द होता है, इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो आपका राइट आंसर हो जाता। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट एक ले लीजिए। एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा गया था शिवराय पहाड़िया किस भाग में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाता पूर्वी भाग में, और किस राज्य में है तो याद रखना तमिलनाडु में। अवसरव तरंग की आवृत्ति क्या होती है? तो साथियों देखिएगा अवसरव तरंग जो होती है उसकी आवृत्ति होती है बीस हर्ट्ज से कम, जिसको कुत्ते बिल्ली वगैरह सुन सकता है। हम इंसान जो आवृत्ति को सुनते हैं वो उसको हम बोलते हैं श्रव्य तरंग, जिसकी आवृत्ति होती है बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज के बीच में। एक होता है पराश्रव्य तरंग, जिसका उपयोग चमगादड़, डॉल्फिन वगैरह करते हैं और इसकी आवृत्ति होती है बीस हजार हर्ट्ज से अधिक। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल का शुभंकर किया था, तो राइट आंसर हो जाता सावज। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल जो गुजरात के छह शहरों में आयोजित हुआ था, ये आपको याद रखना है। अवंती का विलोम शब्द क्या होता है? तो साथियों अवंती का विलोम शब्द होता, होता है उन्नति, याद रखना। एक क्वेश्चन पूछा गया था तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत किस स्तरीय की बात कही गई थी? तो राइट आंसर आपका हो जाता त्रिस्तरीय। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो राइट आंसर हो जाता सरोजिनी नायडू। सन 1919 में कौन सी घटना हुई थी? तो आपका राइट आंसर हो जाता जलियांवाला बाग हत्याकांड, यही आपका ऑप्शन में था। इसके अलावा याद रखना 1919 में रोलेट एक्ट भी भारत आया था। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था पहली बार पंचवर्षीय योजना किस देश में शुरू हुई थी? तो राइट आंसर हो जाता रूस में। इनमें से कौन सा महाराष्ट्र का लोक नृत्य नहीं है? तो साथियों क्या ऑप्शन में था ये तो मुझे नहीं मिला था, नहीं ऑप्शन में आपका एक और ऑप्शन था राउफ, यही आपका राइट आंसर हो जाता, क्योंकि राउफ जो है ये जम्मू कश्मीर का आपका लोक नृत्य है। बाकी महाराष्ट्र के कौन कौन से लोक नृत्य होते हैं तो देख लीजिएगा, एक होता है कोली नृत्य, लावणी नृत्य, पोदास नृत्य, तमाशा आदि।
क्वेश्चन पूछा गया था अरुणाचल प्रदेश के नए हवाई अड्डे का क्या नाम है? तो राइट आंसर हो जाता डोनी पोलो हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूक्रेन का राजधानी कहाँ स्थित है? तो आपका राइट आंसर हो जाता कीव। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था स्टंपिंग शब्द किस खेल से संबंधित है? तो साथियों आपका राइट आंसर हो जाता क्रिकेट से। स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो याद रखना स्वराज पार्टी की स्थापना की थी मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने एक, एक जनवरी 2023 को। क्वेश्चन आपसे पूछा गया था द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति बनने से पहले किस राज्य की राज्यपाल रह चुकी थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है झारखंड राज्य की। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का कौन सा स्थान है? तो साथियों राइट आंसर हो जाता तीसरा, क्योंकि पहला उत्तर प्रदेश है, दूसरा महाराष्ट्र है और तीसरा बिहार है। एक क्वेश्चन आपसे यह भी पूछा गया था कि समुद्रगुप्त ने कितने राजाओं को हराकर दक्षिण पतेश्वर की उपाधि हासिल की थी? तो आपका राइट आंसर हो जाता बारह राजाओं को हराकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेक इन इंडिया की शुरुआत कब हुई थी? तो साथियों मेक इन इंडिया की शुरुआत हुई थी 25 सितंबर 2014 को और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसकी शुरुआत की थी। भारतीय संविधान का भाग छः किससे संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता राज्य की कार्यपालिका शक्ति के विस्तार से। मेघमा और लावा ठंडा होने पर कौन सी चट्टान बनाती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता आग्नेय चट्टान। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था सर्वोच्च न्यायालय किस अनुच्छेद के तहत अपने निर्णय पर विचार कर सकती है? तो साथियों आपका राइट आंसर हो जाता अनुच्छेद एक के तहत। पाप का विलोम शब्द पूछा था, तो साथियों पाप का विलोम शब्द होता है पुण्य। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था पट्टी पढ़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाता गलत कह कहकर बहकाना। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था आस्तीन का साफ होना इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाता मित्र के रूप में शत्रु होना। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है, एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि इस मुहावरे में रिक्त स्थान को भरे। तो मुहावरा ऐसा था कि छठी का ये रिक्त स्थान था याद दिलाना। तो मुहावरा कैसा होता है कि छठी का दूध याद दिलाना, ठीक है, तो इस खाली जगह पर आपका दूध आता। अगला क्वेश्चन एक पूछा गया था जल का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिएगा जल के प्रमुख पर्यायवाची शब्द होते हैं वारी, पानी, नीर, सलील, तोय, उदक, अंबु, जीवन, पय, अमृत, मेघपुष्प आदि। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो आपका राइट आंसर होगा। साथियों हिंदी के ये पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द जो है ये बार बार रिपीट हो रहे हैं, आपको याद रखना है। देखिएगा जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल वर्तमान में कौन है ये पूछा गया था, तो राइट आंसर हो जाता मनोज सिन्हा। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो राइट आंसर हो जाता सात सितंबर 1931 को। पहला जो है 1930 में हुआ था और दूसरा तीसरा जो है 1932 में हुआ था। दूध और क्रीम किसके उदाहरण है? तो साथियों दूध और क्रीम जो है ये पायस के उदाहरण है। ऑप्शन में आपका पायस था, ये आपका राइट आंसर हो जाता है। इंग्लिश में इसको इमल्सन बोलते हैं, याद रखना। हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? ये क्वेश्चन तो यार कम से कम छह से सात बार रिपीट हुआ है। तो हरित क्रांति की शुरुआत जो है उन्नीस सड़सठ में हुई थी और डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी ने इसकी शुरुआत की थी। हरित क्रांति की शुरुआत किस उद्देश्य से की गई थी? तो राइट आंसर हो जाता भारत के कृषि उत्पाद में वृद्धि करके भारत को खाद्यान्न के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाना। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, छठ पूजा किस भगवान से संबंधित है? तो राइट राइट आंसर हो जाता आपका सूर्य देवता से। और साथियों छठ पूजा जो है ये बिहार राज्य का प्रमुख त्यौहार है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, इनमें से कौन सा नृत्य पंजाब का नहीं है? तो देखिएगा पंजाब के प्रमुख नृत्य हैं भांगड़ा, गिद्दा, झूमर, लुड्डी, दंकरा, जूली, सम्मी। लेकिन आपके एक ऑप्शन में लावनी भी था, यही आपका राइट आंसर हो जाता क्योंकि लावनी जो है ये महाराष्ट्र का लोक नृत्य है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख को किसने बनवाया था? तो राइट आंसर हो जाता अशोक ने। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था कि किस संविधान संशोधन के तहत एस सी एस टी का आरक्षण 10 वर्ष के लिए या 10 वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया गया है? तो राइट आंसर हो जाता एक सौ चारवें संविधान संशोधन। एक क्वेश्चन पूछा गया था, दुर्जन का विलोम शब्द क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाता सज्जन। असम माफ करना, संभावना का विलोम शब्द पूछा था तो संभावना का विलोम शब्द होता है असंभावना। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि नागालैंड की पहली महिला राज्यसभा सदस्य कौन बनी थी? तो राइट आंसर है फांगनोन कोन्याक। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत को क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है क्रस्ट यानी भूपट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है, 2011 के जनगणना के अनुसार सबसे कम लिंगानुपात किस राज्य का है? तो राइट आंसर हो जाता है हरियाणा का। एक क्वेश्चन आपसे एनआरएलएम का फुल फॉर्म पूछा था, तो इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन यानी राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। एक क्वेश्चन पूछा गया था, जिन देखिए जिम्नोस्पर्म किस प्रकार का पौधा होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाता है आपका अनावृत्ति बीजी पौधा होता है। देखिए एक क्वेश्चन पूछा था नौ सौ निन्यानवे, देखिए नाइन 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 ईस्वी में कंदारिया महा, महादेव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो राइट आंसर हो जाता साथियों राजा धंगदेव चंदेल ने। और देखिएगा ये मंदिर जो है ये खजुराहो में स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हो जाता ग्वालियर मध्य प्रदेश में। अंतिम पंचवर्षीय योजना कौन सी थी? तो साथियों अंतिम पंचवर्षीय योजना थी बारहवीं 2012 से 17। ये भी क्वेश्चन जो है आपका तीन से चार बार रिपीट हुआ है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कथक किस शैली की भारतीय नृत्य है? तो साथियों देखिएगा कथक जो है, देखिए कथक जो है ये उत्तर, कथक नृत्य उत्तर भारतीय शास्त्रीय नृत्य है, ये आपको याद रखना है। तो इसका आपका राइट आंसर हो जाता उत्तर भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल वर्तमान में कौन है? तो मनोज सिन्हा। ये भी क्वेश्चन आपका चार से पांच बार रिपीट हुआ है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कछुआ का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो राइट आंसर आपका इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो हो जाता। देखिए कच्छप, कमठ, कुम्र, ये सभी कछुआ का पर्यायवाची शब्द होता है। साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो इसका राइट आंसर हो जाता 1928 में। आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं? राइट आंसर हो जाता लाइसोसोम को।
चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द पूछा था, मैंने आपको बताया इसी वीडियो में क्या क्या होता है, आप लोग फिर भी इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो राइट आंसर हो जाता। साथियों अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है, एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो देखिएगा सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है चिनाब नदी। और याद रखना सिंधु नदी की अन्य सहायक नदियां हैं सतलुज, रावी, झेलम, है ना। अगला क्वेश्चन है रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाता क्रिकेट से। सबसे अधिक बार महाराष्ट्र ने जीता है, इकतालीस बार मैंने आपको बताया। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल कौन है? तो सीवी आनंद बोस। ये क्वेश्चन अभी तक दस बार रिपीट हो चुका है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था लोकसभा या निम्न सदन में अधिकतम कितने सदस्य होते हैं? तो राइट आंसर हो जाता दो पाँच सौ बावन। और राज्यसभा में अधिकतम कितने सदस्य होते हैं? तो आपको याद रखना है दो सौ पचास। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि बतुकम्मा त्योहार या पर्व भारत के किस राज्य से संबंधित है या किस राज्य में मनाया जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाता तेलंगाना राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार किस राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है? तो आपका राइट आंसर हो जाता बिहार का 63.82 परसेंट। और सबसे अधिक साक्षरता दर वाला राज्य है केरल, आपको याद रखना है। चौथी पंचवर्षीय योजना के समय कौन सा युद्ध हुआ था? तो आपका राइट आंसर हो जाता भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर में। और चौथी पंचवर्षीय योजना का समय था उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर और उस समय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी थी। गांधी जी साउथ अफ्रीका से वापस कब लौटे थे? तो आपका राइट आंसर हो जाता नौ जनवरी 2015 को, 21 साल के बाद। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था साथियों देखिएगा, इसके अलावा आप ये भी याद रखना कि गांधी जी साउथ अफ्रीका कब गए थे? तो अठारह सौ तिरानबे में। 2020 के टोक्यो ओलंपिक में कुल कितने देशों ने भाग लिया था? राइट आंसर हो जाता 205 देशों ने। नवंबर 2022 में नरेंद्र मोदी जी ने किसे राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया था? तो राइट आंसर हो जाता है मानगढ़ धाम, जो राजस्थान में स्थित है। फिक्की का फुल फॉर्म पूछा गया था क्या होता है? तो देखिएगा federation of Indian chambers of commerce and industry, ये आपका राइट आंसर हो जाता। और वर्तमान में फिक्की के अध्यक्ष है संजीव मेहता जी, ये भी आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन पूछा था नटनी का चबूतरा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो साथियों नटनी का चबूतरा जो है यह राजस्थान में स्थित है, उदयपुर के पिछोला झील में। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था टी कृष्णा नायर किस नृत्य से संबंधित है? तो आपका राइट आंसर हो जाता कथकली से, और कथकली भारत के केरल राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। एक क्वेश्चन पूछा था सोना का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिएगा सोना का प्रमुख पर्यायवाची शब्द होता है कनक, स्वर्ण, हेन, हारक, जातरूप आदि। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो आपका राइट आंसर होगा। बाढ़ का विलोम शब्द पूछा था तो बाढ़ का विलोम शब्द सूखा होता है, आपको याद रखना है। जिसके आर पार देखा जा सके उसे क्या कहते हैं या उसे क्या कहा जाता है? तो साथियों जिसके आर पार देखा जा सके उसको पारदर्शी बोलते हैं और जिसके आर पार ना देखा जा सके उसको अपारदर्शी बोलते हैं। एक क्वेश्चन पूछा था जो साधारण के समान ना हो इस वाक्य के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाता असाधारण।
एक क्वेश्चन आपसे पूछा था कि जहर का घुट पीना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाता अपमान सहन करना। 2011 के जनगणना कितने चरणों में आयोजित हुई थी, तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाता साथियों दो चरणों में। याद रखना 2011 में जो जनगणना हुई थी वो पंद्रहवीं जनगणना थी। एक क्वेश्चन पूछा गया था नवंबर 2022 तक नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है, तो राइट आंसर हो जाता डॉक्टर सुमन बेरी जो वर्तमान में है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित अनुच्छेद आपसे पूछा था कौन सा है, तो अनुच्छेद 148 आपका राइट आंसर हो जाता। सक्रिय का विलोम शब्द क्या होता है, तो देखिएगा सक्रिय का विलोम शब्द होता है साथियों निष्क्रिय। एक क्वेश्चन पूछा था माइटोकॉन्ड्रिया में कितनी कोशिका झिल्ली होती है, तो राइट आंसर हो जाता दो, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया में दोहरी कोशिका झिल्ली होती है। देखिए ब्रेब्रोन स्टेडियम कहाँ स्थित है, तो आपका राइट आंसर हो जाता मुंबई में, महाराष्ट्र में। काठ का उल्लू मुहावरे का अर्थ क्या होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाता मूर्ख या महामूर्ख। सागर का समानार्थी शब्द क्या होता है ये पूछा था, तो देखिएगा सागर का समानार्थी शब्द होता है समुद्र, उलधि, माफ करना उदधि या जलधि, जो आपके ऑप्शन में रहेगा वही आपका राइट आंसर हो जाता। झारखंड कहाँ का त्यौहार, माफ करना सरहुल जो है ये कहाँ का त्यौहार है, तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाता है झारखंड राज्य का। एक क्वेश्चन पूछा था नवंबर 2022 तक नीति आयोग के अध्यक्ष कौन थे, तो राइट आंसर हो जाता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, क्योंकि जब से नीति आयोग बना है तब से प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री हैं, और नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं, जो प्रधानमंत्री होते हैं। एक क्वेश्चन पूछा था मार्शल नृत्य किस राज्य से संबंधित है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता साथियों केरल से। देखिए केरल से, केरल केरल राज्य से कलीरा, देखिए कलारीपट्टू मार्शल आर्ट के रूप में दुनिया का सबसे पुराना मार्शल आर्ट रूप माना जाता है और इसे सभी मार्शल आर्ट की माँ के रूप में भी जाना जाता है। आपको याद रखना है, इसका राइट आंसर आपका केरल ही होता। मौर्य शासक अशोक की मृत्यु कब हुई थी, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता 232 ईसा पूर्व में। एक क्वेश्चन पूछा गया था कपास, जूट, रेशम, ऊनी वस्त्र ये किस उद्योग से संबंधित है, तो राइट आंसर हो जाता कपड़ा उद्योग से। आईसीएआर के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है ये पूछा था, तो आपका राइट आंसर हो जाता डॉक्टर त्रिलोचन महापात्रा। और याद रखना आईसीएआर के वर्तमान में महानिदेशक है हिमांशु पाठक जी। एक क्वेश्चन पूछा गया था अंधकार का विलोम शब्द क्या होता है, तो साथियों अंधकार का विलोम शब्द प्रकाश होता है। क्वेश्चन पूछा था एलपीजी गैस किस योजना से संबंधित है, तो आपका राइट आंसर हो जाता उज्ज्वला योजना से, जिसकी शुरुआत प्रधान प्रधानमंत्री मोदी जी ने की थी 1 मई 2016 को। एक क्वेश्चन पूछा गया था वर्तमान में भारत के उप चुनाव आयुक्त कौन है, तो राइट आंसर हो जाता अजय भादु। 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स में समापन समारोह का ध्वजवाहक कौन थे, तो राइट आंसर हो जाता एमसी मैरी कॉम। एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था मामपा जनजाति के द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है, तो साथियों राइट आंसर हो जाता शेर और मयूर नृत्य। याद रखना साथियों ये अरुणाचल प्रदेश के नृत्य हैं, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था किस शासक ने कलिंग युद्ध के बाद युद्ध नीति को छोड़ दिया था, तो राइट आंसर हो जाएगा अशोक ने। भूपेंद्र पटेल से पहले गुजरात के मुख्यमंत्री दो हजार, माफ करना, भूपेंद्र पटेल से पहले गुजरात के मुख्यमंत्री कौन थे, तो आपका राइट आंसर हो जाता विजय रूपानी। राष्ट्रपति का क्षमादान, देखिए राष्ट्रपति का जो क्षमादान शक्ति है यानी किसी की भी फांसी की सजा को माफ करने का अधिकार राष्ट्रपति के पास है, ये किस अनुच्छेद में वर्णित है, तो राइट आंसर हो जाता अनुच्छेद बहत्तर में। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था भारत और श्रीलंका के बीच कौन सी जल संधि है? तो राइट आंसर हो जाता पाक जल संधि या पाक जलडमरू मध्य। किसी व्यक्ति को अगर मौसम के अनुसार रोजगार प्राप्त होता है तो वह किस बेरोजगारी में आता है? तो राइट आंसर हो जाता मौसमी बेरोजगारी। बयालीसवां संविधान संशोधन किस समिति के अनुसार जोड़ा गया था? तो राइट आंसर हो जाता स्वर्ण सिंह कमेटी। बज्जी संघ की राजधानी कहाँ थी? तो राइट आंसर हो जाता वैशाली। एक क्वेश्चन था, काटी बिहू नृत्य कौन से महीने में मनाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाता कार्तिक कार्तिक महीने में, जो अक्टूबर के मध्य में मनाया जाता है। मैंने अभी आपको बताया साथियों कि बिहू तीन प्रकार की होती है। एक होता है बोहाग बिहू, जो बैसाख या अप्रैल में मनाया जाता है। ओडिशा विधानसभा उपचुनाव 2022 में धामनगर से किसने जीत दर्ज की है? तो राइट आंसर हो जाता सूर्यवंशी सुराज, जो कि बीजेपी से हैं। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राइट आंसर हो जाता है छह वर्ष का। फुटबॉल के मैदान की लंबाई कितनी होती है? आपका राइट में आंसर हो जाएगा इक्यानबे से 120, यही आपका ऑप्शन था, यही आपका राइट आंसर हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन था, कटघोड़वा लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाता बिहार का। और एक होता है काला घोड़ा महोत्सव किस राज्य से संबंधित है? अगर ऐसा पूछे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र से। एक क्वेश्चन था, पैसे बचाने के लिए कौन सी खाता खोली जाती है? तो राइट आंसर हो जाता सेविंग अकाउंट। एक क्वेश्चन पूछा गया था, घृणा का विलोम शब्द क्या होता है? तो घृणा का विलोम शब्द होता है साथियों प्रेम या स्नेह। विष्णु का पर्यायवाची शब्द पूछा था, तो देखिएगा विष्णु का पर्यायवाची शब्द दामोदर, पीताम्बर, जनार्दन, मुकुंद, गोविंद, कमलाकांत, लक्ष्मीपति, उपेंद्र आदि होता है। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो राइट आंसर होगा। संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा कितनी राशि का पुरस्कार दिया जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है एक लाख रुपए का। और याद रखना संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड जो है वो तीन लाख रुपए का दिया जाता है। मित्र का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाता दोस्त, सखा, यार। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहता वो आपका राइट आंसर हो जाता। ब्रह्मा का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिएगा ब्रह्मा का पर्यायवाची शब्द होता है पितामह, विरंच, हिरण्यगर्भ, कौलेश, विधि, विधाता, धाता आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन था, माल की निर्यात किस अर्थव्यवस्था का उदाहरण है? तो राइट आंसर हो जाता सक्रिय सक्रिय अर्थव्यवस्था का। एक क्वेश्चन पूछा गया था, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी वर्ष होनी चाहिए? तो राइट आंसर हो जाता तीस वर्ष। सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो साथियों सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम जो है ये 17 अक्टूबर 2000 को पारित किया गया था, याद रखना है। अगला क्वेश्चन था, केंद्र सरकार ने युवाओं को रोजगार देने के लिए कौन सी योजना बनाई है? तो राइट आंसर हो जाता प्रधानमंत्री रोजगार योजना। बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन है? तो राइट आंसर हो जाता रोजर बिन्नी। गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर हो जाता आपका श्रीगुप्त। एक क्वेश्चन पूछा गया था, किस खिलाड़ी का उपनाम the wall है? तो the wall Rahul Dravid का उपनाम है। हिटमैन अगर आपसे पूछे तो रोहित शर्मा का उपनाम है। रन मशीन ये विराट कोहली का उपनाम है। और सचिन तेंदुलकर का उपनाम है मास्टर ब्लास्टर या लिटिल मास्टर। एक क्वेश्चन पूछा गया था, जल का पर्यायवाची शब्द, तो ये सारा जल का पर्यायवाची शब्द होता है। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो आपका राइट आंसर हो जाता है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मौर्य वंश का संस्थापक पूछा था कौन था? तो देखिएगा मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था। और चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म कब हुआ था याद रखना 345 ईसा पूर्व में।
गरबा लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो आपका राइट आंसर हो जाता गुजरात से। लेवेंडर महोत्सव का आयोजन कहाँ पर होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाता है जम्मू कश्मीर में। स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर विधानसभा में क्या जोड़ा गया था? तो आपका राइट आंसर हो जाता मौलिक कर्तव्य। छक्के छुड़ा देना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो बुरी तरह से हरा देना। पार्थ का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिएगा धनंजय, अर्जुन, सव्यसाची, गुड़ाकोश, बृहन्नला, ये सभी पार्थ का पर्यायवाची शब्द होता है। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहता वो आपका राइट आंसर हो जाता। बलवंत मेहता समिति किससे संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाता त्रिस्तरीय पंचायती राज से। 2015 में राष्ट्रीय खेल का आयोजन कहां पर किया गया था? तो राइट आंसर है केरल में। याद रखना 2022 में छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन गुजरात में किया गया था। देखिएगा C two H five O H किसका रासायनिक सूत्र है? तो ये एथेनॉल का रासायनिक सूत्र है। दो रेलवे लाइनों के बीच की दूरी क्या होती है, यानी जो ब्रॉड गेज होती है उसका पूछा था, तो 1.67 मीटर होता है। एक होता है मीटर गेज जिसकी चौड़ाई होती है आपकी दो, देखिएगा दो रेलवे रेलवे लाइनों के बीच एक मीटर। एक होता है नैरो गेज जो सबसे छोटा होता है 0.67 मीटर। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, सातवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? तो राइट आंसर हो जाता आर्थिक उत्पादकता को बढ़ाना, खाद्यान्न उत्पादन और रोजगार पैदा करना और क्षेत्र में विकास स्थापित करना। और साथियों आपको ये याद रखना है कि सातवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था, तो 1985 से 1990। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है? तो राइट आंसर 148 हो जाता। यह क्वेश्चन भी तीन से चार बार रिपीट हो चुका है। उपाधियों का अंत से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाता अनुच्छेद 18। ई कॉमर्स क्या होता है? तो साथियों ई कॉमर्स का पूरा नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक्स कॉमर्स, और किसी भी वस्तु को इंटरनेट के माध्यम से खरीदना या बेचना ही ई कॉमर्स कहलाता है। जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजन, मीशो, ये सभी ई कॉमर्स कंपनी है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था निम्न में से कौन सी नदी है जो अरब सागर में गिरती है? तो साथियों देखिएगा सिंधु नदी, नर्मदा नदी और तापी नदी, ये तीनों नदियां अरब सागर में गिरती है। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो राइट आंसर हो जाता। निम्न में से कौन सी नृत्यांगना कथक नृत्य से संबंधित है? तो आपके ऑप्शन में पंडित बिरजू महाराज था, वो आपका राइट आंसर हो जाता। यहाँ पर आप ये देख लीजिए कि कथक नृत्य से कौन कौन से व्यक्ति संबंधित है, जैसे कि पंडित बिरजू महाराज, दमयंत जोशी, सितारा देवी, पंडित लच्छू महाराज, पंडित कार्तिक राम, पंडित फिरतू महाराज, इसके अलावा आपका पंडित कल्याण दास महंत, पंडित बरमानलक, ये सभी जो है कथक नृत्य से संबंधित है। अनुराग का विलोम शब्द क्या होता है? तो अनुराग का विलोम शब्द होता है विराग। लुई नगाइनी किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो राइट आंसर हो जाता मणिपुर का। एक क्वेश्चन पूछा था छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में कुल कितने खेल शामिल थे? तो राइट आंसर हो जाता छत्तीस खेल शामिल थे, और ये 27 सितंबर 2022 से 10 अक्टूबर 2022 को गुजरात के छह शहरों में आयोजित हुआ था। पीएम मोदी ने दक्षिण भारत के पहले वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई, वह कहां से कहां तक चलेगी? तो राइट आंसर हो जाता बेंगलुरु से चेन्नई तक।
कैच द रेन अभियान किस राज्य किस राज्य ने शुरू किया है? तो राइट आंसर हो जाता नई दिल्ली ने। जिप्सम को कितने डिग्री में गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है? तो राइट आंसर हो जाता तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर। 1936 में बर्लिन ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम के कैप्टन कौन थे? तो आपका राइट आंसर हो जाता मेजर ध्यानचंद। नेट एक्सपोर्ट क्या होता है? तो देखिएगा, नेट एक्सपोर्ट वस्तुओं और सेवाओं का शुद्ध निर्यात, वस्तुओं और सेवाओं के अमेरिकी निर्यात और वस्तुओं और सेवाओं के अमेरिकी आयात के बीच का अंतर होता है। उत्कर्ष का विलोम शब्द पूछा था तो उत्कर्ष का विलोम शब्द उपकर्ष होता है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, सत्रिया कहाँ का नृत्य है? तो राइट आंसर हो जाता असम का। ये क्वेश्चन आठ से नौ बार रिपीट हो चुका है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, मेदाराम यात्रा त्योहार कितने दिनों तक चलता है? तो देखिए, मेदाराम यात्रा ये तेलंगाना में आयोजित होता है और ये चार दिनों तक चलता है। योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो राइट आंसर हो जाता उन्नीस सौ पचास में। ओलंपिक 2020 में उद्घाटन समारोह के ध्वजवाहक कौन थे? तो राइट आंसर हो जाता एमसी मैरी कॉम। रामपुर विधानसभा क्षेत्र से किसने जीत दर्ज हुई थी या किसकी जीत दर्ज हुई थी? तो राइट आंसर हो जाता आकाश सक्सेना की। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, खर्ची महोत्सव का आयोजन किस राज्य में होता है? तो साथियों, खर्ची महोत्सव का आयोजन त्रिपुरा राज्य में होता है, ये आपका राइट हो जाता। पवन का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिएगा, पवन के प्रमुख पर्यायवाची शब्द होते हैं हवा, वायु, वात, तान, अनिल, वयार, मारुत, समीर, समीरन आदि। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो राइट आंसर हो जाता। असफल का विलोम शब्द पूछा था क्या होता है? तो सफल होता है। सूर्य का समानार्थी शब्द क्या होता है? तो देखिएगा, सूरज, सूर्य, रवि, दिनकर, दिवाकर, प्रभाकर, भास्कर आदि होता है। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो राइट आंसर होगा। संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत के स्थायी प्रतिनिधि कौन है वर्तमान में? तो आपका राइट आंसर हो जाता रुचिरा कंबोज। ग्राम पंचायत का वर्णन संविधान के किस अनुसूची में है? तो राइट आंसर है ग्यारहवीं अनुसूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो एक अप्रैल 1935 को। जो सब कुछ जानता हो उसे क्या कहा जाता है? तो सर्वज्ञ कहा जाता है। कबड्डी के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो सात खिलाड़ी होते हैं। क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो राजस्थान, और सबसे छोटा है गोवा। चौरी चौरा कांड किस आंदोलन से बंद करना पड़ा था? तो असहयोग आंदोलन के कारण। बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत क्या जोड़ा गया था? तो राइट आंसर है मौलिक कर्तव्य। हरिजन सेवक संघ की स्थापना किसने की थी? तो महात्मा गांधी जी ने। दूरस्थ का विलोम शब्द क्या होता है? तो साथियों राइट आंसर हो जाता समीप। कोशिका लवक कहाँ पाया जाता है? तो कोशिका द्रव में पाया जाता है। किस वर्ष भारत की जीडीपी सबसे कम हो गई थी? तो 2020-21 में। पूना पैक्ट कब हुआ था? तो 1932 में गांधी जी और अंबेडकर के बीच में। कनिष्ठ का विलोम शब्द क्या होता है? तो कनिष्ठ का विलोम शब्द ज्येष्ठ या वरिष्ठ होता है। जो आपका ऑप्शन में था वो राइट आंसर हो जाता। भगवान विष्णु को और किस नाम से जाना जाता है? तो हरि, नारायण, नर नारायण, पीताम्बर आदि। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो राइट आंसर होगा। आवोगाड्रो संख्या का मान कितना होता है? यह क्वेश्चन पूछा गया था। तो six point zero double two one four zero seven six into ten का पावर ट्वेंटी थ्री होता है, याद रखना। राउत जो है किस भारतीय राज्य से संबंधित है? तो राउत नाच जो है ये छत्तीसगढ़ से नृत्य है। और अगर आपसे राउत पूछे राउत तो आपका जम्मू कश्मीर होगा।
बीच में टांग अड़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो अड़चन डालना, देखिए अड़चन डालना या काम बिगाड़ना। 2018 के एशियाई खेल में शुभारंभ समारोह के ध्वजवाहक कौन थे? तो राइट आंसर है रानी रामपाल। बीसीसीआई के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राइट आंसर होगा आर ग्रांट गोवेन। वर्तमान में रोजर बिन्नी है, आपको याद रखना है। वर्तमान में आंध्र प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो विश्वभूषण हरिश्चंद्र जी। पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता, जिसका कार्यकाल था उन्नीस सौ चौहत्तर से अठहत्तर, ये केवल चार साल ही चला था। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था किस केंद्र शासित प्रदेश का साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो लक्षद्वीप का 92.28 परसेंट है, याद रखना। अटल पेंशन योजना में उम्र सीमा कितना से कितना है? तो 18 से 40 वर्ष, और इसकी शुरुआत 2015 में हुई थी। एक क्वेश्चन पूछा गया था अमृत का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो अमृत का पर्यायवाची शब्द होता है सुधा, सोम, पीयूष, अमी आदि। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो राइट आंसर हो जाता। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद है? तो याद रखना अनुच्छेद छिहत्तर, और वर्तमान में भारत के महान्यायवादी आर वेंकटरमणी जी हैं जो सोलहवें हैं। गोची उत्सव का संबंध भारत के किस राज्य से है? तो साथियों गोची उत्सव हिमाचल प्रदेश में मनाया जाता है। इनमें से कौन सा झारखंड राज्य का लोक नृत्य है? तो इनमें से सारा जो है ये सारा झारखंड राज्य का लोक नृत्य है। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो आपका राइट आंसर हो जाता साथियों। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो राइट आंसर है बारह अनुसूचियां। भील जनजाति किस क्षेत्र में निवास करती है? तो भील जनजाति गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और राजस्थान में पाई जाती है। जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो राइट आंसर होगा। जो पहले कभी ना हुआ हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो अभूतपूर्व आपका राइट आंसर होगा। त्रिपुरा विधानसभा उपचुनाव से किसने जीत दर्ज की थी? तो तीन, देखिए चार सीटों के लिए तीन सीट बीजेपी ने जीता था और एक कांग्रेस ने जीता था आपका। ओलंपिक में व्यक्तिगत रूप से पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो कर्णम मल्लेश्वरी, याद रखना। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था आठवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो राइट आंसर है पूर्ण रोजगार की प्राप्ति। और आठवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? तो याद रखना उन्नीस सौ बानबे से संतानवे तक। और साथियों आपको यहाँ यह भी याद रखना है कि उन्नीस सौ नवासी से इक्यानबे भारत में आर्थिक अस्थिरता का दौर था और इसीलिए कोई भी पंचवर्षीय इस बीच इस बीच नहीं लागू की गई थी, इसीलिए दो साल का गैप था। फुटबॉल ग्राउंड के दोनों गोल पोस्ट के बीच की दूरी कितनी होती है? तो राइट आंसर हो जाता सोलह दशमलव पाँच मीटर या अठारह यार्ड। निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति कुचिपुड़ी से संबंधित है? तो इसका ऑप्शन नहीं मिल पाया था। तो साथियों कुचिपुड़ी से संबंधित प्रमुख व्यक्ति हैं लक्ष्मी नारायण शास्त्री, शोभन सुंदरी, राजा और राधा रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति, यामिनी रेड्डी आदि। <clears throat> संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है अनुच्छेद इकसठ के तहत। इनमें से कौन सा छत्तीसगढ़ का नृत्य नहीं है? तो देखिए छत्तीसगढ़ के जो प्रमुख नृत्य हैं वो कौन कौन से हैं? एक तो सुआ, राउत नाचा, कर्मा, ककसार, गौर नृत्य आदि। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा राइट आंसर है। और छत्तीसगढ़ के प्रमुख लोकगीत कौन कौन से हैं देख लीजिए, पंडवानी है, भरथरी है, चंदेरी है, ढोला मारू, ददारिया, बांस गीत आदि। एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा गया है पंजाब के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? तो साथियों देखिएगा पंजाब के वर्तमान में मुख्यमंत्री है भगवंत मान जी।
जून 2022 में महाराष्ट्र के किस मुख्यमंत्री ने इस्तीफा दिया था? तो राइट आंसर आएगा उद्धव ठाकरे ने। देखिए, उत्तराखंड राज्य की पहली महिला स्पीकर कौन बनी है? तो राइट आंसर है रितु खंडूरी। गणेश चतुर्थी किस माह में मनाया जाता है हिंदू कैलेंडर के अनुसार? तो भादो महीने में मनाया जाता है। मोहिनीअट्टम शास्त्रीय नृत्य में किस भगवान की आराधना की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाता है साथियों विष्णु जी की, और मोहिनीअट्टम केरल राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। देखिएगा, भारतीय संविधान में वर्तमान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो राइट आंसर है बारह अनुसूचियां हैं। अमोनियम क्लोराइड का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो एन एच फोर सी एल, याद रखना। 2022 में राष्ट्रमंडल खेल कहां पर आयोजित किया गया था? तो राइट आंसर हो जाता बर्मिंघम में। इसमें भारतीय एथलीटों ने कुल इकसठ पदक जीता था, जिसमें से 22 स्वर्ण पदक, 16 रजत और 23 कांस्य पदक शामिल रहे। मेघालय के किस शहर में सबसे अधिक वर्षा होती है? तो राइट आंसर आएगा मासिनराम में। संविधान के भाग 6 में कहां से कहां तक अनुच्छेद है? तो संविधान का जो भाग 6 है उसमें एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस अनुच्छेद तक वर्णित है। मोठ मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो राइट आंसर है मियां वजीर ने 1505 में नई दिल्ली में। इसके अलावा सिकंदर लोदी ने भी एक मठ मस्जिद का, मोठ मस्जिद का निर्माण करवाया था। राजा का पर्यायवाची शब्द पूछा था क्या होता है? तो देखिए, राजा के प्रमुख पर्यायवाची शब्द नरेश, महिपति, अवनीश, नरपति, नरेंद्र, महिपाल होता है। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो राइट आंसर होगा। पहली पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल पूछा था तो उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन होता। इनमें से कौन सा पानी का समानार्थी शब्द है? ये तो मैंने बताया आपको, फिर भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये सारा पानी का समानार्थी शब्द होता है। क्रिकेट की पिच की लंबाई कितनी होती है? तो बाईस गज होती है। इनाम गांव कहाँ स्थित है? तो साथियों इनाम गांव महाराष्ट्र में स्थित है। जी सतीश रेड्डी के स्थान पर डीआरडीओ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाता समीर वी कामत। गोपाल दास दुबे किस नृत्य से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाता छऊ नृत्य से। विदेशी मुद्रा का संग्रह किसके पास होता है? तो आरबीआई के पास होता है, भारतीय रिजर्व बैंक के पास। मधुबनी पेंटिंग का संबंध किस राज्य से है? तो राइट आंसर हो जाता बिहार। मिजोरम के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? तो डॉक्टर कंभलपति हरि बाबू जी। मुस्लिम लीग ने किस वर्ष मुस्लिमों के लिए पृथक राज्य की मांग की थी? तो 23 मार्च 1940 को। राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? तो राज्यपाल में निहित होती है। राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति किस देश से ली गई है? तो राइट आंसर है आयरलैंड से। दूसरी हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तो 2010-11 में आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, अवर का विलोम शब्द क्या होता है? तो प्रवर होता है। जनगणना 2011 के अनुसार सबसे अधिक जनसंख्या किस केंद्र शासित प्रदेश का है? तो दिल्ली का है। निम्नलिखित में से ग्रीन हाउस गैस के उदाहरण कौन सा है? तो देखिएगा ग्रीन हाउस गैस का ये एक ट्रिक है साथियों, ओ मीना कल काजल लगाना, ठीक है। इससे आपको वो ग्रीन हाउस गैस मिल जाएंगे, जैसे कि ओ से ओजोन, मी से मीथेन, ना से नाइट्रस ऑक्साइड, कल से क्लोरोफ्लोरोकार्बन, का से कार्बन डाइऑक्साइड, जल से जलबाष्प, ठीक है। लगाना केवल सेंटेंस को पूरा करने के लिए बताया गया है। इनमें से जो भी आपके ऑप्शन में थे वो आपका राइट आंसर हो जाता। मेढकी को जुकाम होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो अनहोनी होना। वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो अंडमान निकोबार में। नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो साथियों मत्स्य उत्पादन से।
मई 2022 में दिल्ली के नए पुलिस कमिश्नर कौन नियुक्त किए गए हैं? तो राइट आंसर हो जाता संजय अरोड़ा। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सबसे पहले किसको मिला था? तो विश्वनाथन आनंद जी को। इसका नाम बदलकर अभी मेजर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है, आपको याद रखना है। 2022 के उत्तराखंड के उपचुनाव में विजेता कौन थे? तो बीजेपी, याद रखना। एक कुत्ते के यदि चार पैर होते हैं तो एक पक्षी के कितने पैर होंगे? तो दो पैर होंगे। मुंह पर मिठाई खिलाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो मुंह पर मिठाई खिलाना, खिलना है ना, मुंह पर मिठाई खिलना मुहावरे का अर्थ होता है खुशी व्यतीत होना। एक क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के अंतर्गत कौन से शहर जोड़े गए थे? देखिए स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के तहत जो है चार महानगर दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को जोड़ा गया था। एक क्वेश्चन और आपको ये भी याद रखना है कि नेशनल हाईवे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के अंतर्गत उन्नीस सौ निन्यानवे में ये योजना जो है ये प्रारंभ की गई थी। मुंबई को चेन्नई से जोड़ने वाले, मुंबई को चेन्नई से जोड़ने वाला राजमार्ग कौन सा है? तो एन एच सिक्सटी सिक्स। वंदे मातरम गीत की रचना किसने की थी? तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने। हाल ही में एस सी एस टी का आरक्षण कितने साल के लिए बढ़ाया गया है? तो दस वर्ष के लिए आपका राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, इनमें से कौन सा चंदन का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो देखिएगा चंदन के कौन कौन से पर्यायवाची शब्द होते हैं वो मैंने यहाँ लिख दिया है, जैसे कि गंधराज, गंधसार, मैजल आदि। राष्ट्रपति की नियुक्ति किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद बावन में पद का उल्लेख है और अनुच्छेद पचपन में राष्ट्रपति के चुनाव का प्रावधान है, याद रखना। उपाधियों का संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो अनुच्छेद अठारह। ये क्वेश्चन भी तीन से चार बार रिपीट हुआ है। पूजा का समानार्थी शब्द क्या होता है? तो अर्चना, उपासना, आराधना, प्रार्थना आदि। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, तृतीय पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? तो तृतीय पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाना। उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ तक इसकी समयावधि थी। राधा रेड्डी और राजा रेड्डी किस नृत्य से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाता कुचिपुड़ी से। हिमाचल प्रदेश राज्य का प्रमुख महोत्सव कौन सा है? तो ऑप्शन में आपका लोसर, कुल्लू, दशहरा और हल्दा, इनमें से जो भी था वो आपका राइट आंसर हो जाता। 2022 में हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव किसने जीत दे, किसने जीती थी? तो कांग्रेस पार्टी ने। वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू जी। लोकपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं। जो फालतू में बोले उसे क्या बोलते हैं? तो उसे वाचाल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो राइट आंसर हो जाता है अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को। याद रखना साथियों, देखिए क्वेश्चन पूछा था कि राष्ट्रपति के कार्यकाल और महाभियोग से संबंधित अनुच्छेद कितने से कितने तक है? तो राइट आंसर हो जाता अनुच्छेद बावन से इकसठ तक। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो पच्चीस वर्ष और राज्यसभा के लिए तीस वर्ष, याद रखना। एक क्वेश्चन पूछा था दिल्ली का सचिव कौन है वर्तमान में? तो राइट आंसर हो जाता नरेश कुमार। निर्धन का विलोम शब्द पूछा था तो साथियों निर्धन का विलोम शब्द होता है धनी। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था मौसम का परिवर्तन किसके कारण होता है? तो देखिएगा पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर परिक्रमण के कारण। बर्मी भाषा भारत के किस पड़ोसी देश में बोली जाती है? तो म्यांमार आपका राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन पूछा था ट्री कृषि उत्सव किस महीने में मनाया जाता है? तो ये चौदह से पंद्रह जनवरी को तमिलनाडु में पोंगल मनाया जाता है, उस टाइम में ही मनाया जाता है, आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है वर्तमान में सेबी के अध्यक्ष कौन है? तो देखिएगा सेबी के वर्तमान में अध्यक्ष माधव माधवी होगा या माधवी पुरी बुच, आपको याद रखना है। बोलने का अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद 19 का एक का ए में। भारत में पहली जूट मिल किस जगह स्थापित की गई थी? तो रिसरा में, जो कोलकाता में स्थित है। वर्तमान में आवर्त सारणी में कुल कितने तत्व ज्ञात हैं? तो 118। हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किस फसल पर पड़ा था? तो राइट आंसर हो जाता गेहूं पर। कबड्डी के एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो सात खिलाड़ी। भारत के नए रक्षा मंत्री कौन है? तो राजनाथ सिंह जी हैं। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था किस राज्य की समुद्री सीमा सबसे छोटी है? तो गोवा की, और सबसे लंबी है गुजरात की, याद रखना है। सोना का पर्यायवाची शब्द फिर से पूछा था, मैंने आपको बताया क्या क्या होता है, कनक, स्वर्ण, हेन, हारक, जातरूप आदि। सुगंध का विलोम शब्द क्या होता है? तो सुगंध का विलोम शब्द दुर्गंध होता है। इंद्र का पर्यायवाची शब्द पूछा था, तो ये सभी इंद्र के पर्यायवाची शब्द होते हैं, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो आपका राइट आंसर होगा। देखिएगा किस चीज से ए, किस चीज से एक ग्राम में चार कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है? तो आपका राइट आंसर हो जाता है कार्बोहाइड्रेट से। राष्ट्रीय टेबल टेनिस 2022 कहां पर आयोजित किया गया था? तो राइट आंसर हो जाता मेघालय में। 2022 के अनुसार भारत विश्व की जनसंख्या का कितनावा सबसे बड़ा देश है? तो दूसरा और पहला है चीन। दुरात्मा का विलोम शब्द पूछा था क्या होता है? तो महात्मा होता है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री वर्तमान में कौन है? तो देखिए महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री वर्तमान में एकनाथ शिंदे जी हैं। अर्जुन का पर्यायवाची शब्द पूछा था, तो देखिए अर्जुन के पर्यायवाची शब्द धनंजय, सव्यसाची, पार्थ, गुड़ाकोश, बृहन्नला आदि होता है। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो आपका राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन था सिग्मो, सिग्मो महोत्सव किस राज्य में आयोजित होता है? तो राइट आंसर हो जाता गोवा में। शुंग वंश का संस्थापक कौन था? तो पुष्यमित्र शुंग। अनुच्छेद इक्कीस का संबंध किससे है? तो अनुच्छेद इक्कीस का संबंध है निजता के अधिकार से। राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होगी, इसका प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो राइट आंसर हो जाता है 155 में। परमाणु के नाभिक, देखिए परमाणु से नाभिक तक की दूरी को क्या कहा जाता है? तो परमाणु त्रिज्या कहा जाता है। नवंबर 2022 में बिहार उपचुनाव के गोपालगंज विधानसभा क्षेत्र से किसने जीत दर्ज की थी? तो कुसुम देवी बीजेपी से। नाट्यशास्त्र के रचयिता कौन थे? तो राइट आंसर हो जाता भरत मुनि। देखिएगा विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान किस देश का है? तो साथियों भारत का है। 2011 के जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो अरुणाचल प्रदेश। कबड्डी के में कोर्ट की लंबाई कितनी होती है? तो 13 मीटर यानी 43 फीट। वेम्पत्ति चिन्ना सत्यम किस शास्त्रीय नृत्य के नर्तक थे? ये नर्तक हैं तो कुचिपुड़ी के। टोक्यो ओलंपिक 2020 में मीराबाई चानू ने कौन सा मेडल जीता था? तो रजत पदक। देखिएगा अगला क्वेश्चन पूछा गया था कौन सी फसल है जो उत्तर भारत में खरीफ और दक्षिण भारत में रबी फसल मानी जाती है? तो आपका राइट आंसर हो जाता तिल। एक क्वेश्चन था अनुच्छेद 166 किससे संबंधित है? तो आपका राइट आंसर हो जाता राज्य की सरकार के कार्य का संचालन से। गुरु का विलोम शब्द पूछा था तो गुरु का विलोम शब्द होता है शिष्य या लघु। लकीर का फकीर होना मुहावरे का अर्थ पूछा था तो लकीर का फकीर होना मुहावरे का अर्थ होता है पुरानी बातों पर चलना।
एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, छठी का दूध याद आना, इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो याद रखना, बुरी तरह से हरा देना, ठीक है, माफ करना आना है ना, याद दिलाना नहीं आना, तो बहुत कष्ट होना। और अगर ऐसा पूछेगा कि छठी का दूध याद दिलाना, तो इसका अर्थ होगा बुरी तरह से हरा देना। जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम आबादी वाला भारतीय राज्य कौन सा है? तो सिक्किम। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या हुआ था? तो भारतीय संविधान को अपनाया गया था। चरक संहिता का संबंध किससे है? तो आयुर्वेद से। जिसका कोई नाथ ना हो, इस वाक्य के लिए एक शब्द क्या होगा? तो अनाथ होगा। एक क्वेश्चन पूछा गया है कि जल का पर्यायवाची शब्द तो नीर, पानी प्रमुख होते हैं। देखिएगा रिक्त स्थान की पूर्ति करें, यहाँ पर खाली जगह था भार, भर पानी में डूब मरना, तो यहाँ पर राइट आंसर होता चुल्लू भर पानी में डूब मरना, चुल्लू होता वहां पर। निम्न में से रबी फसल कौन सी है? तो देखिएगा कौन कौन से प्रमुख रबी फसल है, जैसे कि गेहूं, जौ, आलू, चना, मटर, अलसी, मटर, सरसों रबी की प्रमुख फसलें हैं, ठीक है, मसूर हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए खरीफ की प्रमुख फसलें भी देख लीजिए, तो चावल, बाजरा, ज्वार, मक्का, कपास, मूंगफली, जूट, गन्ना, हल्दी, उड़द, ये सभी जो है खरीफ फसल है। इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपके आपसे जब भी पूछे इनमें से रबी फसल या खरीफ फसल आप आसानी से आंसर कर सको। 2000 ये क्वेश्चन नहीं है। देखिए मई और जून में चलने वाली गर्म हवा को क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है आपका लू, ठीक है। वर्तमान में मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? तो साथियों वर्तमान में मुख्य आर्थिक सलाहकार है अनंत नागेश्वर जी, ठीक है, याद रखना अनंत नागेश्वर, अनंत नागेश्वर जी। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार को किस देश से ग्रहण किया गया है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से, फिर से रिपीट हुआ था ये। जो पृथ्वी से संबंध रखता हो उसे क्या कहा जाता है? तो पार्थिव कहा जाता है। असम का शास्त्रीय नृत्य इनमें से कौन सा है? तो सत्रिया आपके ऑप्शन में था, ये आपका राइट आंसर हो जाता। मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य क्या है? तो मणिपुरी नृत्य, ये आपका राइट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो राइट आंसर हो जाता यू यू ललित। आठवीं पंचवर्षीय योजना के समय प्रधानमंत्री कौन थे? तो पीवी नरसिंह राव आपका राइट आंसर हो जाता साथियों, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था मौलिक कर्तव्य किस देश से ग्रहण किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता रूस से। हिमाद्री का पर्यायवाची शब्द पूछा था, तो हिमाद्री का पर्यायवाची शब्द हिमगिरी, हिम, हिमाचल, गिरिराज, पर्वतराज, नगपति, हिमपति, नागराज, हिमाद्री, नगेश आदि होता है। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो राइट आंसर होगा। अपमान का विलोम शब्द पूछा था, तो अपमान का विलोम शब्द होता है मान या सम्मान, जो आपका ऑप्शन में रहेगा वो राइट आंसर हो जाएगा। नौचंदी मेला किस राज्य से संबंधित है? तो साथियों नौचंदी मेला जो है उत्तर प्रदेश में लगता है, आपका उत्तर प्रदेश राइट आंसर हो जाता। मोहन बगान फुटबॉल स्टेडियम की स्थापना कब हुई थी? तो 15 अगस्त अठारह सौ नवासी को। देखिएगा जतिन गोस्वामी किस नृत्य से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाता सत्रिया नृत्य से, जो असम राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। मगरमच्छ किस वर्ग का जीव है? तो साथियों मगरमच्छ जो है ये रेप्टेलिया वर्ग का सबसे बड़ा जंतु है, याद रखना। एक क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि ऑक्टोपस किस वर्ग का प्राणी है? तो ये मोलास्का संघ का प्राणी है। पहली पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? तो कृषि विकास, ठीक है, कृषि का विकास। स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत, ये भी क्वेश्चन तीन से चार बार रिपीट हुआ है, तो 2 अक्टूबर 2014। सबसे अधिक सबसे अच्छा विद्युत चालक क्या होता है? तो चांदी होता है।
मनरेगा किस आयोग से संबंधित है? तो साथियों मनरेगा जो है योजना आयोग के, योजना आयोग से ही संबंधित है। वर्तमान में इसको नीति आयोग कहा जाता है। जल्लीकट्टू कहाँ का त्योहार है? तो राइट आंसर हो जाता है तमिलनाडु का। राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकार है, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद 21 का ए में। जानकी का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो जनक सुता, विदेही, मैथिली, सीता, रामप्रिया, जनक दुलारी, जनक नंदिनी। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो आपका राइट आंसर होगा। कोली लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो यह महाराष्ट्र का लोक नृत्य है। विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन माने जाते हैं? तो नॉर्मन बोरलॉग आपका राइट आंसर हो जाता। एस आकार का कौन सा महासागर होता है? तो अटलांटिक महासागर की आकृति एस आकार का होता है। हरित क्रांति का सबसे अधिक प्रभाव किस फसल पर पड़ा? तो गेहूं आपका राइट आंसर हो जाता। राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन कब किया गया था? तो उन्नीस सौ बावन बानबे में, याद रखना। वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा जी। उन्नीस बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस ईस्वी तक किस वंश के शासकों ने शासन किया था? तो खिलजी वंश। बारह परमाणु संख्या किसका होता है? तो मैग्नीशियम का होता है। बहादुर शाह जफर और उसके पुत्र को अठारह में अंग्रेजों ने कहां से पकड़ा था? तो राइट आंसर हो जाता हुमायूं के मकबरे से, जो नई दिल्ली में स्थित है। जिसकी पत्नी मर गई हो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे विधुर कहा जाता है, और जिसका पति मर गया हो उसे विधवा कहा जाता है। एक क्वेश्चन पूछा गया था, बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो नौ प्लेयर होते हैं, जो कि अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है। शोषण के विरुद्ध अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद तेईस और चौबीस में। राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? तो पैंतीस वर्ष, और राष्ट्रपति बनने के लिए भी पैंतीस वर्ष। फॉरेन सेक्रेटरी ऑफ इंडिया 2022 में वर्तमान में कौन है? तो याद रखना विनय मोहन क्वात्रा जी। खिन्न का पर्यायवाची शब्द पूछा था, तो खिन्न का पर्यायवाची शब्द होता है अप्रसन्न, नाराज, उदास, दुखी, विरक्त, अनमस्क, खिन्न, म्लान, असंतुष्ट आदि। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो राइट आंसर हो जाएगा। नौ दो ग्यारह होना इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो भाग जाना। जिसका कोई शत्रु ना हो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे अजात शत्रु कहा जाता है। कमल का पर्यायवाची शब्द पूछा था, तो कमल का पर्यायवाची शब्द पंकज, नीरज, सरोज, जलज, अंबुज, अब्ज, अरविंद, इंदिवर, उत्पल, कुंज, कंवल, किंजल, कोकनद होता है। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो आपका राइट आंसर होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन भी छह से सात बार रिपीट हो चुका है। देखिए, नया का विलोम शब्द क्या होता है? तो साथियों नया का विलोम शब्द पुराना होता है। अनुच्छेद बहत्तर किससे संबंधित है? तो राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति से। गुलाम वंश की स्थापना किसने की थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बारह सौ छह में। एक क्वेश्चन पूछा गया था, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो भगत सिंह ने दिया था। लोह एवं रक्त की नीति को आरंभ किसने किया था? तो बलबन ने किया था। विराग का विलोम शब्द क्या होता है? तो अनुराग होता है। फीफा वर्ल्ड कप 2022 में कहाँ आयोजित हुआ था? तो कतर में आयोजित हुआ था। 2023 के बजट की थीम क्या है? तो फिजिकल कंसोलिडेशन, याद रखना। अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है, 2021 में पैरा ओलंपिक खेल की मेजबानी किस देश ने की थी? तो टोक्यो ने की थी, याद रखना। बीजिंग में 2022 का शीतकालीन ओलंपिक आयोजित हुआ था। भारत के वर्तमान में अटॉर्नी जनरल कौन है? तो आर वेंकटरमनी, जो सोलहवें हैं। 2022 के राष्ट्रपति चुनाव में राष्ट्रपति के विपक्ष के नेता कौन थे? तो यशवंत सिन्हा। इनमें से कौन सा झारखंड राज्य का नृत्य नहीं है? तो देखिए इनमें से सभी, ये सारा जो है झारखंड राज्य का नृत्य है। इनमें से जो भी आपके ऑप्शन में थे वो आपका राइट है, वो तो ठीक था, एक कोई नहीं था, वो आपका राइट आंसर हो जाता है। स्क्रीनशॉट ले लेना।
संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्य का प्रावधान है? इक्यावन का क में। यह क्वेश्चन आठ से दस बार रिपीट हो चुका है। चौसा का युद्ध कब हुआ था? तो 26 जून पंद्रह सौ उनचालीस को शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में। मुख्यमंत्री पद का निर्णय कौन लेता है? तो राज्यपाल, अनुच्छेद एक के तहत। एक क्वेश्चन पूछा था जंगल का पर्यायवाची शब्द, तो जंगल के प्रमुख पर्यायवाची शब्द होते हैं कानन, अरण्य, गहन। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में था वो आपका राइट आंसर हो जाता साथियों, ठीक है। जंगल का विलोम शब्द भी पूछा था, तो जंगल का विलोम शब्द होता है मरुस्थल, मरुभूमि या रेगिस्तान। स्थिर का विलोम शब्द होता है समिष्टि, याद रखना। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था लवलीना बोरगोहेन का संबंध किस खेल से है? तो राइट आंसर हो जाता बॉक्सिंग से, और लवलिया, लवलीना बोरगोहेन ये असम राज्य से संबंधित है। बोनालू उत्सव किस राज्य से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाता तेलंगाना से। 2023 में प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ मनाया गया था? तो इंदौर में, और 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, याद रखना। दांत खट्टे करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो धूल चटा देना या हरा देना। 75 साल के उपलक्ष्य में कौन सी जयंती मनाई जाती है? तो हीरक जयंती मनाई जाती है, याद रखना। 50 साल के उपलक्ष्य में स्वर्ण जयंती और 25 साल के उपलक्ष्य में रजत जयंती मनाई जाती है। फीफा में गोल पोस्ट की ऊंचाई कितनी होती है? तो याद रखना 2.44 मीटर। मिरातुल अखबार की शुरुआत किसने की थी? तो राजा राम मोहन राय जी ने। निशाकर शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो चंद्रमा, चांद, चंद्र, हिमांशु, शशि आदि। वर्तमान में कौन सी लोकसभा चल रही है? तो सत्रहवीं लोकसभा वर्तमान में चल रही है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो याद रखना 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को। त्रिशंकु होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो कहीं का न रह जाना। देखिएगा, सामा चकेवा नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो साथियों ये बिहार राज्य का लोक नृत्य है। योजना आयोग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो राइट आंसर हो जाता नीति आयोग, और 1 जनवरी 2015 को ही नीति आयोग किया गया था, याद रखना। नदी का पर्यायवाची शब्द पूछा था, तो देखिएगा नदी के प्रमुख पर्यायवाची शब्द होते हैं पायशनी, तरनी, स्रोत, स्रोतस्विनी, सरिता व तटिनी। जो आपका ऑप्शन में रहेगा वो आपका राइट आंसर हो जाता। निर्माण का विलोम शब्द पूछा था, तो साथियों निर्माण का विलोम शब्द होता है ध्वंस, नाश, विनाश। जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो राइट आंसर हो जाएगा। इस मुहावरे को रिक्त स्थान में भरना था आपको, तो सागर में भरना, क्या भरना, कैसा मुहावरा होता है कि सागर में गागर भरना, तो गागर आपका ये रिक्त स्थान की पूर्ति हो जाता। लंगोटी में फाग खेलना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो दरिद्रता में आनंद मनाना या गरीबी में आनंद मनाना। गुलाबो सपेरा किस नृत्य से संबंधित है? तो आपका राइट आंसर हो जाता कालबोलिया नृत्य से। कालबोलिया जो कि राजस्थान का एक सपेरा जनजातियों का नृत्य है। घोड़ा का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो साथियों ऑप्शन मुझे नहीं मिल पाए थे, इसलिए मैंने घोड़ा का सारा पर्यायवाची शब्द आपको यहाँ लिख दिया है, जैसे कि वाजी, घोटक, अश्व, सेंधव, तुरंग आदि होता है। इनमें से कोई भी आपका ऑप्शन में हो सकता है, वही आपका राइट आंसर हो जाता। Under 19 T twenty world cup 2022 कहाँ पर आयोजित हुआ था? तो राइट आंसर हो जाता वेस्ट इंडीज में। फुलदेई किस राज्य से संबंधित है? तो साथियों फुलदेई उत्तराखंड राज्य का एक फसल उत्सव है, याद रखना। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, कि जहां से नहीं, ये नहीं, देखिए मनरेगा की शुरुआत कब से हुई थी? तो 2 अक्टूबर 2009 से। ये क्वेश्चन आपसे 3 से 4 बार रिपीट हो चुका है। विश्वनाथन आनंद ने किस देश से अपनी पढ़ाई की थी? तो भारत से, याद रखना लोयोला कॉलेज से, जो चेन्नई में स्थित है। उड़ीसा राज्य का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? तो याद रखना कुमार पूर्णिमा रथ यात्रा। रथ यात्रा आपका ऑप्शन में था, वह राइट आंसर हो जाता। जो बूढ़ा ना हो सके उसे क्या कहते हैं? तो याद रखना अजर कहते हैं उसे, जो बूढ़ा ना हो सके। बुद्ध चरित्र के रचनाकार कौन है? तो देखिएगा बुद्ध चरित्र के रचनाकार हैं अश्वघोष। जीएसटी कब लागू हुआ था? तो साथियों 1 जुलाई 2017 को। बहादुर का विलोम शब्द पूछा था क्या होता है? तो कायर होता है। सूर्य का विलोम शब्द क्या होता है? तो सूर्य का कोई भी विलोम शब्द नहीं होता है, लेकिन चंद्रमा को माना जाता है, तो चंद्रमा आपका राइट आंसर हो जाता। आंखें बिछाना, इसका अर्थ क्या होता है? तो प्रेम पूर्वक स्वागत करना। नोआखली कहाँ का लोक नृत्य है? तो उड़ीसा आपका राइट आंसर हो जाता। उत्तर प्रदेश की सीमा इनमें से किस देश से लगती है? ऑप्शन में आपका नेपाल था, यह आपका राइट आंसर हो जाता। कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो देखिएगा कोशिका भित्ति जो है साथियों सेल्यूलोज की बनी होती है, ठीक है, तो सेल्यूलोज आपका ऑप्शन में था, वही आपका राइट आंसर हो जाता। रणजी ट्रॉफी किस टीम ने सबसे ज्यादा बार जीती है? तो मुंबई आपके ऑप्शन में था, वो आपका राइट आंसर हो जाता है, इकतालीस बार जीता है। गोवा का लोक नृत्य इनमें से कौन सा है? तो फुगड़ी नृत्य आपके ऑप्शन में था, ये आपका राइट आंसर हो जाता। तमिलनाडु राज्य का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो भारतनाट्यम आपका राइट आंसर है। एक क्वेश्चन पूछा था 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकार है, इसका वर्णन कौन से अनुच्छेद में है? तो राइट आंसर हो जाता अनुच्छेद इक्कीस का ए में। एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा गया था फीफा 2018 में उप विजेता कौन सी टीम थी? तो देखिए फीफा वर्ल्ड कप 2018 में उप विजेता क्रोएशिया थी और विजेता टीम फ्रांस थी, याद रखना। और 2022 में जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ है उसके विजेता टीम है अर्जेंटीना और उप विजेता टीम है फ्रांस। लॉर्ड डलहौजी ने हड़प नीति के, हड़प नीति के अंतर्गत कौन से या कौन सा राज्य सबसे पहले हड़पा था? तो सतारा आपका राइट आंसर हो जाएगा 1848 में। भ्रमर का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो मधुकर, अली, भृंग, भोरा, चंचरिक आदि होता है। जो भी आपका ऑप्शन में था वो राइट आंसर हो जाता। मणिपुर के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? तो नागालैंड आपका राइट आंसर हो जाता। कलेवर का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो अंग, काया, गात, गात्र, चोला, जिस्म, तनु, तन, तनु, देह, वदन, शरीर आदि। इनमें से जो भी आपके ऑप्शन में रहेगा वो आपका राइट आंसर होगा। प्रतिस्पर्धा का शुद्ध रूप क्या होगा? तो मैंने यहाँ पर गलत नहीं सही लिखा है, ऐसा ही होता है प्रतिस्पर्धा, ठीक है। अगला क्वेश्चन एक पूछा था कि टेबल टेनिस किससे खेलते हैं? तो देखिएगा यह खेल एक छोटी सी रैकेट या गेंद के साथ एक टेबल पर खेली जाती है। प्रथम भारतीय महिला जिन्होंने ओलंपिक में पदक जीता था तो कर्णम मल्लेश्वरी, इन्होंने 2000 में, सन 2000 ईस्वी में जो है ओलंपिक में पदक जीता था। आभार मानने वाला क्या कहलाता है? तो कृतज्ञ कहलाता है। हिमालय का पर्यायवाची शब्द मैंने अभी आपको बताया क्या क्या होता है, फिर भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आकाश का विलोम शब्द क्या होता है? तो पाताल होता है। एल्काइन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो C N H two N minus two होता है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था स्टार्टअप इंडिया की शुरुआत कब से हुई थी? तो 16 जनवरी 2016 को, और इसका उद्घाटन पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली जी ने किया था। आंखों में आंखों में धूल झोंकना का अर्थ क्या होता है? तो धोखा दे, धोखा देना इसका अर्थ होता है। भारत का देखिए भारत एशिया के किस दिशा में आता है? तो राइट आंसर हो जाता है पूर्व व पश्चिम के मध्य में।
चोंग नृत्य का संबंध किस भारतीय राज्य से है? तो नागालैंड से। खेलो इंडिया यूथ गेम्स की शुरुआत कब से हुई थी? तो 2018 से। किनारा का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो तट आपका ऑप्शन में था, यही आपका राइट आंसर हो जाता। कमल का पर्यायवाची शब्द मैंने अभी आपको बताया, फिर भी पंकज, नीरज, सरोज ये प्रमुख होते हैं। संविधान के अनुच्छेद सात का संबंध किससे है? तो संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूचियों से। वर्तमान में खाद्य प्रसंस्करण मंत्री कौन है? तो पशुपति कुमार पारस जी। सीबीएसई के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो सीबीएसई के वर्तमान में अध्यक्ष है निधि छिब्बर जी, याद रखना, निधि छिब्बर जी। शुंग वंश की स्थापना किसने की थी? तो पुष्यमित्र शुंग ने। पत्नी का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देखिएगा, प्रिया, जोरू, घरवाली, गृहिणी, भारिया, दारा, ती, बामा, धरनी, कांता, जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो आपका राइट आंसर होगा। मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? तो बृहद्रथ आपका राइट आंसर होगा। संविधान में न्यायिक समीक्षा किस देश से ग्रहण किया गया है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से। आर्म्स एक्ट भारत कब आया था? तो अठारह सौ अठहत्तर में आया था। बाला सरस्वती सम्मान 2019 में किसे दिया गया था? तो रामदरस मिश्रा जी को। दिल्ली के मुख्यमंत्री वर्तमान में कौन है? तो अरविंद केजरीवाल जी हैं। एडन गार्डन स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो ये कोलकाता में स्थित है साथियों। सोडियम को किसके साथ रखा जाता है? तो किरोसिन या मिट्टी के तेल में। सोनल मान सिंह का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो भारतनाट्यम या ओडिसी से। उन्नति का विलोम शब्द क्या होता है? तो अवनति होता है। राई का पहाड़ बनाना इसका अर्थ क्या होता है? तो छोटी सी बात को बढ़ा चढ़ाकर बताना। 2011 के जनगणना के अनुसार पुरुषों की साक्षरता दर क्या है? तो 82.16 परसेंट। बेसबॉल के नेट की ऊंचाई कितनी होती है? तो 2.43 मीटर होता है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, जम्मू कश्मीर का लोकप्रिय नृत्य कौन सा है? ऑप्शन में आपका राउफ था, ये आपका राइट आंसर होता। गुजरात के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? तो भूपेंद्र भाई पटेल जी। उज्जवल का शुद्ध रूप क्या होता है? तो उज्जवल मैंने ये शुद्ध रूप ही लिखा है, आपसे पेपर में कुछ गलत लिखा होगा, तो उज्जवल का शुद्ध रूप ऐसा होता है। दूसरी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? तो 1956 से इकसठ। जिसके आर पार देखा ना जा सके, देखा ना जा सके उसे क्या कहा जाता है? तो अपारदर्शी कहा जाता है। इंद्र का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो देवराज आपका ऑप्शन में था, ये आपका राइट आंसर हो जाता। याद रखना, इंद्र का पर्याय पर्यायवाची शब्द देवेंद्र भी होता है। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो 1526 में बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में। बस्तर का विद्रोह कब हुआ था? तो 1910 में। इसके अलावा हॉर्नबिल त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो नागालैंड में मनाया जाता है। साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? तो केरल राज्य में स्थित है। देखिए, माइक्रो फाइनेंस रेगुलेटर किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? तो भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। वर्तमान में पश्चिम बंगाल के राज्यपाल कौन है? तो सीवी आनंद बोस जी। भारत में संविधान को कब लागू किया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। ठीक है। 2022 में उत्तर प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने? तो योगी आदित्यनाथ जी। 2022 में कांग्रेस के नए अध्यक्ष कौन बने? तो मल्लिकार्जुन खड़गे। मीराबाई चानू का संबंध किस राज्य से है? तो आपका राइट आंसर हो जाता मणिपुर से। अनुच्छेद 17 का संबंध किससे है? तो अस्पृश्यता को अंत किया गया है अनुच्छेद 17 में। भारत में सबसे ज्यादा बारिश कहाँ होती है? तो खासी पहाड़ या मेघालय आपका ऑप्शन में था, यही आपका राइट आंसर हो जाता।
देखिए, अवध को अंग्रेजों ने कब हड़पा था? तो अठारह सौ छप्पन में। दूध का पर्यायवाची शब्द पूछा था तो देखिए दूध के पर्यायवाची शब्द दुग्ध, छाछ, पाई, दोहज, गोरस होता है। इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो राइट आंसर होगा। घर में गंगा बहाना, इसका अर्थ क्या होता है? तो अर्थ या अनायास लाभ। इसको वाक्य में कैसे प्रयोग करेंगे? जैसे कि राघव को लॉटरी के रुपये मिल जाने से उसके घर में गंगा बहने लगी। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? तो समावेशी आर्थिक वृद्धि। दुख का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो कष्ट और यातना आदि। डेविस कप का संबंध किस खेल से है? तो राइट आंसर हो जाता है टेनिस से। फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हो जाता है साथियों ज्यूरिख, स्विट्जरलैंड में, याद रखना। अंडमान निकोबार का लोक नृत्य क्या है? तो निकोबारी नृत्य और अंडमानी नृत्य, इनमें से जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा वो राइट आंसर होगा। कालबोलिया नृत्य कहाँ हुआ था? तो देखिए कालबोलिया नृत्य जो है ये राजस्थान का एक सपेरा जनजातियों का नृत्य है, याद रखना। एक क्वेश्चन पूछा था पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था। कौन सा अनुच्छेद है जो इमरजेंसी के समय समाप्त नहीं होता है? तो अनुच्छेद 20 और 21। प्रथम संविधान संशोधन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। एक क्वेश्चन पूछा गया था विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो रिकेट्स होता है। आईपीएल 2023 में कहां पर आयोजित होने वाला है? तो यह भारत में आयोजित होने वाला है। चीन की दीवार किस शासक ने बनवाया था? तो राइट आंसर होता है किन सी हुआंग ने 220 से 226 ईसा पूर्व में। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो सरोजिनी नायडू, आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन पूछा गया था पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? तो सत्रह सौ इकसठ में हुआ था, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में। तुलसी का वैज्ञानिक नाम आपसे पूछा था, यहाँ पर थोड़ा गलत है, ठीक है, उसको छोड़िए। देखिएगा तुलसी का वैज्ञानिक नाम अगर आप लोगों को पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता दीजिए, ठीक है। या तो साथियों मैं बता ही देता हूं आपको तुलसी का वैज्ञानिक नाम। साथियों ओसिसम सेक्टम होता है, आपको याद रखना है, ये थोड़ा गलती से टाइप हो गया था, है ना। ओसिसम सेक्टम आपको याद रखना है, ये तुलसी का वैज्ञानिक नाम होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था अनुच्छेद 75 किससे संबंधित है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति से आपका राइट आंसर हो जाता। पेरियार बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? तो साथियों ये केरल में स्थित है। पीएमजीवाई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना। सरहुल त्योहार किस राज्य से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाता है झारखंड से। विश्व का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कौन सा है? तो साथियों आपका राइट आंसर हो जाता है किंग फहद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो सऊदी अरब में स्थित है। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो राइट आंसर हो जाता सारनाथ में। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाता इंदिरा कॉल, जो जम्मू कश्मीर में स्थित है। आपको याद रखना है मुख्य दक्षिणतम बिंदु है केप कोमोरिन, जो कन्याकुमारी में स्थित है। वहीं दूर सबसे दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। यूक्रेन के राष्ट्रपति अभी कौन है वर्तमान में? तो याद रखना वोलोडिमिर जेलेंस्की, जो 20 मई 2019 से अब तक बने हुए हैं। सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस से त्यागपत्र कब दिया था? तो उन्नीस सौ उनतालीस में। नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो मत्स्य उत्पादन से संबंधित है, ठीक है। स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो सी राजगोपालाचारी थे। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? तो एक सौ छत्तीसवां। ग्यारहवीं पंचवर्षीय, माफ करना, ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो पंचायती राज से। कथकली शास्त्रीय नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो केरल राज्य से। <clears throat> क्वेश्चन पूछा गया था स्वदेशी आंदोलन का प्रभाव किस राज्य में सबसे अधिक पड़ा था? राइट आंसर हो जाता पश्चिम बंगाल में। आईपीएल 2022 में ऑरेंज कैप विजेता कौन थे? तो जॉस बटलर थे। सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है? तो भारत का। ज्योत्सना का सही रूप क्या है? तो देखिएगा ज्योत्सना का सही रूप होता है ये, आपको याद रखना है, ये शुद्ध वर्तनी होता है। जल का पर्यायवाची शब्द पानी, नीर इत्यादि होता है। दिवस का पर्यायवाची शब्द ऑप्शन में आपका दिन था, यही आपका राइट आंसर होता। लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो पाँच वर्ष का होता है। गुलर का फूल होना, इसका अर्थ क्या होता है? तो दुर्लभ वस्तु या दुर्लभ होना। एक क्वेश्चन पूछा गया था विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो चार जनवरी को मनाया जाता है। देखिएगा जनगणना 2011 के अनुसार साक्षरता दर क्या थी? तो साथियों साक्षरता दर ओवरऑल 74.4 परसेंट थी। आपको याद रखना है कि पुरुषों की साक्षरता दर 82.14 परसेंट और महिलाओं का 65.46 परसेंट। अग्नि का विलोम शब्द पूछा था तो अग्नि का विलोम शब्द जल होता है। स्टार्टअप इंडिया योजना किसके द्वारा, ये छोड़िए तो मैंने बता दिया आपको, ठीक है। देखिए अनुच्छेद 15 का संबंध किससे है? तो साथियों अनुच्छेद 15 का संबंध धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद के प्रतिषेध से है। ओयो के फाउंडर वर्तमान में कौन है? तो रितेश अग्रवाल जी। सभ्य का विलोम शब्द क्या होता है? तो असभ्य होता है। सी एस I का सी एस I R के अध्यक्ष कौन है? तो याद रखना अध्यक्ष सी एस I R के प्रधानमंत्री होते हैं। सी एस I R का फुल फॉर्म होता है council of scientific industrial research. महानिदेशक अभी वर्तमान में सी एस I R के याद रखना शेखर मंडे जी हैं। नीति का फुल फॉर्म क्या होता है? नीति आयोग में जो नीति है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो national institutional for transforming India. Sattriya, Sattriya नृत्य जो है वो किस राज्य से संबंधित है? तो असम से ये संबंधित है। वर्तमान में महाराष्ट्र के राज्यसभा के नए सदस्य कौन बने हैं? तो पीयूष गोयल जी आपका राइट आंसर हो जाता, ठीक है। तो साथियों छप्पन शिफ्टों में देखिए छप्पन शिफ्टों में जितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं अधिकतर क्वेश्चन मैंने मुझे मिल गया था और मैंने सारा क्वेश्चन जो है आपको इसी वीडियो में करा दिया, हिंदी, करंट अफेयर्स और जनरल साइंस के, जनरल साइंस और जीके जीएस के, ठीक है। तो साथियों बहुत मेहनत लगता है यार ऐसे मैराथन क्लासेस कराने में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने सभी दोस्तों के साथ। और अगर नए साथी अगर आप में से कोई भी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, इससे आपको सारे क्लासेस की नोटिफिकेशन आएगी। साथियों चैनल के अंदर मैंने वो सारा टॉपिक आपको करा दिया है जो जो टॉपिक से अभी तक SSC GD exam 2023 में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। आप लोग चैनल के अंदर जाना, सारा वीडियोस आपको मिल जाएगा। तो साथियों वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।